हाँ जी, सभी को नमस्कार। क्या हाल चाल जी, कैसे हैं आप सभी? गुड मॉर्निंग, नमस्ते। और सब बढ़िया? आवाज क्लियर, ऑडियो वीडियो सब बढ़िया? चलो जी, करें फिर शुरुआत। रेडी? चलिए जी शुरुआत करते हैं। I hope सभी आ गए होंगे और आप में से अधिकतर बच्चे I hope वही होंगे जो दो तीन दिन से सेशन को अटेंड कर रहे हैं। कब से शुरू हुआ है सेशन? तीन दिन हो गए ना, तीसरा दिन, चौथा लेसन है आज, चौथा है। हाँ, मतलब दो सेशंस तो हमने उसके किए हैं, एक तो मतलब वोकैबुलरी का डिस्कशन किया था, एक में रीडिंग का किया था हमने, और एक में कल हमने शुरुआत किया फंडामेंटल्स का। तो नोट्स वगैरह शुरू कर दिए बनाने? हाँ यार देखो, हाथों हाथ बना लेना, बाद में मत सोचना कि जब अपना कोर्स शुरू होगा या मतलब ख़त्म होगा बेसिकली तब बनाऊंगा, अभी तो बस पढ़ लेता हूँ या समझ लेता हूँ, तो ऐसी गलती मत करना, ठीक है भाई। साथ साथ बनाते चलना, और ये भी नहीं है कि शुरू शुरू में आप बनाते चल रहे हैं उसके बाद आप मतलब ट्राई नहीं कर रहे हैं, ठीक है। शुरू शुरू में बस बना रहे हैं, एफर्ट लगा रहे हैं, दो दिन बनाए, दस दिन बनाए और फिर छोड़ दिया, ऐसा भी ना करें, है ना। हाँ, सैटरडे संडे को कोई क्लास नहीं होती है भाई, मंडे टू फ्राइडे ये वाला सेशन रहता है, ठीक है। चलिए जी, तो कल वाला मुझे एक बार रिकैप देने की तो कोई ज़रूरत नहीं है, फिर भी एक बार ऊपर ऊपर से बता देता हूँ। तो एक तो हमने सेंटेंस के बारे में जाना था, वो आपको अच्छे से पता ही है भाई, ठीक है। एक हमने सेंटेंस के काइंड्स के बारे में जाना था, काइंड्स में चार काइंड्स बताए थे आपको, कौन कौन से बताए थे? असर्टिव बताया था और इंटेरोगेटिव बताया था, इंटेरोगेटिव में भी दो कैटेगरीज बताई थी, इंपेरेटिव बताया था और एक एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस बताया था, एक ऑप्टेटिव भी बताया था। ऑप्टेटिव कोई अलग से कोई कैटेगरी नहीं थी, वो एक्सक्लेमेटरी का ही पार्ट था। I hope is that clear, yes और नो? चलो तो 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 फ्रेज और क्लोज की शुरुआत करनी है हमने, है ना। अरे बोलो, हाँ नहीं बोलोगे? फ्रेज और क्लोज क्या डिफरेंस होता है सर जी फिर फ्रेज और क्लोज के अंदर? तो बहुत बेसिक सा डिफरेंस है, वैसे अगर आपको पता है तो बहुत अच्छी बात है। तो पहले फ्रेज को एक बार डील करते हैं। देखो फ्रेज क्या होता है? Phrase basically group of words होता है जो कि सेंस तो देता है लेकिन इनकम्प्लीट सेंस देता है। फ्रेज एक ग्रुप ऑफ वर्ड होता है, ग्रुप ऑफ वर्ड्स होता है जो सेंस तो देता है इनकम्प्लीट। जैसे सेंटेंस की परिभाषा ध्यान है आपको, हालांकि डेफिनेशन में ज़्यादा पढ़ना नहीं है, उसकी इम्प्लीमेंटेशन और फंक्शन ज़्यादा ज़रूरी है, लेकिन ऊपर ऊपर से एक बार फिर भी मीनिंग पता हो तो चल जाएगा, ठीक है। सेंटेंस में क्या था? ग्रुप ऑफ वर्ड्स हो जो कंप्लीट मीनिंग दे। तो फ्रेज क्या है? ग्रुप ऑफ वर्ड्स जो इनकम्प्लीट मीनिंग दे। जैसे एग्जांपल के तौर पर मैंने कहा this information as, यह वाली इंफॉर्मेशन एज, तो क्या करें आगे इसका मतलब? बात तो समझ में आ रही है कि ये वाली इंफॉर्मेशन एज, लेकिन अधूरा मीनिंग आ रहा है, पूरा क्रक्स हम समझ नहीं पा रहे हैं। तो ये क्या है? ग्रुप ऑफ वर्ड्स है कि नहीं है? एक दो तीन।
तो फ्रेज हुआ कि नहीं हुआ? हो गया। मैंने कहा एट the door, दरवाजे पर, दरवाजे पर कौन, किसकी बात हो रही है, कहाँ पे, किस जगह। I hope मेरा पॉइंट समझ में आ रहा है। रियली फास्ट, बहुत तेज, कौन, आदमी, जानवर, कुत्ता, पंखा, कोई तो होगा भाई। तो ये सब के सब ग्रुप ऑफ वर्ड्स हैं, लेकिन इनकम्प्लीट सेंस दे रहे हैं, तो इसलिए इसे क्या कहते हैं, फ्रेज कहते हैं। ये तो होगी बेसिक सी बात। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि फ्रेज के अंदर कभी भी आपको सब्जेक्ट और वर्ब कॉम्बिनेशन एक साथ दिखाई नहीं देगा। क्यों? क्योंकि अगर सब्जेक्ट और वर्ब साथ साथ आ गया ना तो कंप्लीट मीनिंग हो जाता है। नहीं समझे? अगर सब्जेक्ट और वर्ब एक साथ आ गया ना किसी सेंटेंस के अंदर तो कंप्लीट मीनिंग हो जाएगा, और फ्रेज कैसा मीनिंग देता है? इनकम्प्लीट मीनिंग देता है। इसलिए कभी भी फ्रेज में आपको सब्जेक्ट और वर्ब एक साथ दिखाई नहीं देगा, या तो सिर्फ वर्ब होगा या तो सिर्फ सब्जेक्ट होगा। क्या मेरा पॉइंट समझ में आ रहा है? जैसे मैंने कहा कि is going fast, अब अब ये क्या है, ये फ्रेज है कि नहीं है? बस वर्ब है, सब्जेक्ट नहीं है। लेकिन अगर मैं बोल दूं कि she is going fast, अब ये फ्रेज थोड़ी कहलाएगा, ये तो सेंटेंस हो गया ना पूरा का पूरा। She is going very fast या she is going fast, नहीं समझे? तो सब्जेक्ट और वर्ब साथ साथ आपको दिखाई नहीं देगा, ध्यान रखना इस चीज को फ्रेज के अंदर कभी भी। और उसने क्या कहा कि जो फ्रेज होता है बेसिकली ये कंप्लीट सेंटेंस भी नहीं बन सकता, आप इसे सेंटेंस भी नहीं बोल सकते कभी आप सोचो कि ये सेंटेंस है, क्योंकि सेंटेंस बनने के लिए सब्जेक्ट वर्ब का होना मैंडेटरी है, ठीक है। और कंप्लीट मीनिंग नहीं देता, इसलिए आप इसे कंप्लीट सेंटेंस नहीं बोल सकते। ये तो होगी देखो बच्चों वाली बात। अब एक्चुअल में जो क्लोज है ना वो इसका जस्ट ऑपोजिट है। जस्ट ऑपोजिट कैसे? यहाँ पे हो सकता है आपको कंफ्यूजन हो जाए, लेकिन होने नहीं देनी है, आराम से समझना। पहले टॉपिक पूरा होने देना, तब कोई डाउट पूछना आता है तो, क्योंकि आएगा भी यहाँ पे डाउट आपको। क्लोज जो होता है, क्लोज एक ग्रुप ऑफ वर्ड्स होता है जो कि कंप्लीट मीनिंग देता है और उसके अंदर सब्जेक्ट वर्ब कॉम्बिनेशन भी होता है। अब यहाँ आप कंफ्यूज हो गए, वो कैसे? आप बोलोगे सर ग्रुप ऑफ वर्ड्स जो कंप्लीट मीनिंग दे वो तो सेंटेंस भी होता है। अब आप कह रहे हो कि सर ग्रुप ऑफ वर्ड्स जो कंप्लीट मीनिंग दे वो एक क्लोज भी होता है, है ना? तो अब इस ये क्या डिलेमा है, ये क्या दुविधा है? इस दुविधा को दूर करने के लिए आप इस लाइन को पढ़ो कि एक simple sentence can also be called one clause. एक सिंपल सेंटेंस को आप एक क्लोज भी बोल सकते हैं। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे मैंने कहा she is pretty, example देखो, she is pretty. सबसे पहली चीज, क्या ये फ्रेज है? बस मैं ये पूछना चाहता हूँ, क्या ये फ्रेज है? फ्रेज है ये?
नहीं, पूरा मीनिंग दे रहा है, सब्जेक्ट भी है वर्ब भी है, सब्जेक्ट वर्ब का कॉम्बिनेशन है और कंप्लीट मीनिंग दे रहा है। तो क्या ये एक सेंटेंस है? वैसे पूछ रहा हूँ, क्या एक सेंटेंस है ये? सेंटेंस तो है, लेकिन क्या ये एक क्लोज भी है? हाँ भाई क्लोज भी है, क्योंकि क्लोज की परिभाषा भी वही होती है, सब्जेक्ट वर्ब हो, कंप्लीट मीनिंग दे। अभी यहां समझना इस चीज को, मैंने कहा I am feeling well today, complete sentence है ना, क्योंकि सब्जेक्ट है और वर्ब है, कंप्लीट मीनिंग दे रहा है, मुझे अच्छा फील हो रहा है। लेकिन क्या ये क्लोज भी है? हाँ जी सर क्लोज भी है। क्लोज की आइडेंटिफिकेशन क्या है? क्लोज की आइडेंटिफिकेशन ये है कि सब्जेक्ट वर्ब होना मैंडेटरी है। क्लोज का मतलब ये है एक सब्जेक्ट और एक वर्ब के पेयर को एक क्लोज कहते हैं। अब पॉइंट ये है कि ऐसे तो बहुत सारे सेंटेंस है जिसमें एक से ज्यादा सब्जेक्ट वर्ब कॉम्बिनेशन होते हैं, आपने तो ऐसा भी देखा होगा, जैसे कि ये वाला सेंटेंस देखो, ये वाला सेंटेंस। अभी आप मुझे बताओ the girl से लेकर कैट तक कितने सेंटेंस हैं? The girl से लेकर कैट तक कितने सेंटेंस हैं? बहुत बढ़िया, शाबाश। ज्यादातर बच्चे कहते हैं दो, वो ये दो चीजें देख लेते हैं और बोलते हैं दो। अरे बचपन से पढ़ते आ रहे हैं कि फुल स्टॉप क्यों लगाते हैं, फुल स्टॉप लगाने का क्या मतलब है कि क्या चीज खत्म हो गई? फुल स्टॉप लगाने का क्या मतलब है, क्या चीज खत्म हो गई? सेंटेंस खत्म हो गया, तो मतलब सेंटेंस एक ही है। तो फिर ये दो दो क्या हैं बच्चे? ये क्लोजेज हैं। कैसे पता लग रहा है क्लोजेज हैं? एक सब्जेक्ट और एक वर्ब के कॉम्बिनेशन को क्लोज कहते हैं, एक सब्जेक्ट और एक और वर्ब के कॉम्बिनेशन को क्लोज कहते हैं। तो क्लोज नंबर वन और क्लोज नंबर टू, सेंटेंस एक है, क्लोज दो है। पॉइंट समझ में आया कि नहीं आया? एक सेंटेंस में एक क्लोज तो होता ही है जो कि पीछे देख के आए। एक सेंटेंस में दो भी हो सकते हैं, तीन क्लोज भी हो सकते हैं, चार भी हो सकते हैं, वो डिपेंड करता है कितने सब्जेक्ट वर्ब कॉम्बिनेशन है। बोलो हाँ। जैसे अगले में तीन है, ध्यान से देखो, सेंटेंस तो एक ही है लेकिन क्लोज तीन है। तो आई सब्जेक्ट है, could not decide उसकी वर्ब है। ध्यान रखना हेल्पिंग वर्ब और मेन वर्ब मिला के एक ही वर्ब होती है पेयर में, ये भी ध्यान रखना। हेल्पिंग और मेन वर्ब एक ही वर्ब होती है, एक वर्ब है तो उसका एक सब्जेक्ट है, तो क्लोज नंबर वन, ये सब्जेक्ट और ये वर्ब है, क्लोज नंबर टू, ये सब्जेक्ट और ये वर्ब है, क्लोज नंबर थ्री। तो वन टू थ्री, सेंटेंस है एक, क्लोजेज है तीन। I hope मेरा पॉइंट सभी बच्चों को समझ में आ गया। ठीक है भाई, यहां तक कोई दिक्कत?
निकिता जी कह रही हैं सर parts of speech पहचान नहीं पाते, क्या करें? डाउट सेक्शन में पूछा है इन्होंने। बट अभी पढ़ा दिया मैंने parts of speech, चला गया है वो, नहीं मैंने पढ़ा दिया है, तो जब मैं पढ़ाऊं उसके बाद बोलो ना। और अगर रिवाइज कर रहे हो, पढ़ लिया है आपने, तो जिस तरीके से सिखाया था उसकी इम्प्लीमेंटेशन करो अखबार में जाके, है ना। चलो आंचल जी पूछ रही है सर सेंटेंस और क्लोज में क्या डिफरेंस है? वही बताया मैंने, वही बताया ना अभी मैंने, सेंटेंस और क्लोज में क्या डिफरेंस है, कि एक सिंपल सेंटेंस एक क्लोज भी होता है, और जरूरी नहीं है कि एक सेंटेंस में एक ही क्लोज हो, वो डिपेंड करता है कितने सब्जेक्ट वर्ब कॉम्बिनेशन है। एग्जाम्पल के तौर पे मैं कहूं कि I am poor, क्या ये सेंटेंस है? अरे क्या ये सेंटेंस है? है, I am poor. क्या ये क्लोज भी है? हाँ, इसके अंदर कितने क्लोज हैं? एक क्लोज है, आई सब्जेक्ट है, एम उसकी वर्ब है। लेकिन अगर मैं यूं कहूं कि I am poor but I am honest, अब कितने सेंटेंस हैं? एक ही है, लेकिन ये दो दो क्या है पार्ट्स इसके? क्लोजेस है, क्योंकि अब दो सब्जेक्ट वर्ब कॉम्बिनेशन है, एक I am poor वाले में I am और एक I am honest वाले में I am. I hope मेरा पॉइंट समझ में आ रहा है, ठीक है। एक बच्चा कह रहा है सर इंटेरोगेशन, जो इंटेरोगेटिव सेंटेंस होते हैं क्या उसमें भी क्लोज होते हैं? बहुत महान सवाल नहीं पूछ लिया, क्या उसमें सब्जेक्ट वर्ब नहीं होते हैं? थोड़ी रीजनिंग भी लगानी है भाई, इंग्लिश पढ़ रहे हो तो उसका मतलब ये नहीं है कि रीजनिंग सब्जेक्ट को भूल ही जाओ, वो थोड़ा कॉमन सेंस और I Q लगाना है हल्का सा, ये बिल्कुल अलग मत समझ लो सब्जेक्ट को, ठीक है। जो पजल सोल्व आप वहां करते हो भाई, है ना, तो यहाँ पे भी कुछ पजल जो आपके मन में आ रही है थोड़ा उसको भी समझो कि उसमें भी सब्जेक्ट वर्ब है ना, नहीं है? है उसके अंदर। अगर मैं बोल रहा हूँ I am going और अगर मैं बोल दूं एम आई गोइंग, तो क्या फितरत बदल गई क्या उसकी? क्लोज ही बदल गई, अब कुछ और हो गया है वो, है भाई। एम आई गोइंग है ना, अब वो पहले चली गई है, सब्जेक्ट बाद में आ गया, ठीक है। चलो बड़े मासूम बच्चे हैं, बड़े प्यारे बच्चे हैं। आओ, क्लोजेस की एक्चुअल में दो कैटेगरीज होती हैं, इनको जान लो मोटे मोटे तौर पे, ज्यादा डिटेल में नहीं जानना है, मोटे मोटे तौर पे ही जानना है। आपने बचपन में पढ़ा होगा, हम वो कहते हैं principal clause, subordinate clause, teacher पढ़ाया करता था हमको। वो इतने टिपिकल नाम से आपको जानने की जरूरत ही नहीं, क्योंकि आपको डेफिनेशन में पढ़ना ही नहीं, आपको इंप्लीमेंटेशन सीखनी है बस। तो दो नाम से जानेंगे, इंडिपेंडेंट और डिपेंडेंट। तो नाम से ही दिख रहा है कि डिपेंडेंट क्लोज आजाद भारत की तरह एकदम बिल्कुल आजाद होगा, अकेला एग्जिस्ट कर सकता होगा। सॉरी, इंडिपेंडेंट वाला है ना, <laughs> उल्टा बोल गया, कोई बात नहीं। इंडिपेंडेंट क्लोज जो होगा वो आजाद भारत की तरह आजाद होगा, एग्जिस्ट कर सकता होगा इंडिविजुअली। लेकिन जो डिपेंडेंट है, ठीक है, आयरनी होगी ये तो, है ना, जो डिपेंडेंट है उसे किसी के सहारे की जरूरत पड़ती होगी, ठीक है, जैसे हमारे पड़ोसी देश नहीं। चलो, आगे चलते हैं। अभी इंडिपेंडेंट क्लोज देखोगे है क्या एक्चुअल में। उसने बोला कि जो इंडिपेंडेंट क्लोज है वो वही है जो एक कंप्लीट सेंटेंस है और अकेला आ सकता है। कैसे? चलो कुछ सवालों के जवाब मुझे देना बस, और कुछ भी नहीं है। डेफिनेशन छोड़ो, सवालों के जवाब दो। He ate dinner, he ate dinner, क्या ये एक सेंटेंस है? सबसे पहला सवाल है भाई। क्या ये एक क्लोज भी है? है भाई। और क्लोज में कौन सी कैटेगरी है? इंडिपेंडेंट, क्योंकि अकेला आ रखा है, डिपेंडेंट नहीं है, किसी के सहारे की जरूरत नहीं है। क्लोज कैसे पहचाना? क्योंकि सब्जेक्ट वर्ब कॉम्बिनेशन है। सिमिलरली यही बात, ये एक सेंटेंस भी है, ये एक क्लोज भी है, और कौन सा है? इंडिपेंडेंट है। अब डिपेंडेंट क्लोज की बात करें तो डिपेंडेंट जो क्लोज होते हैं उनमें सब्जेक्ट वर्ब तो होता है, लेकिन वो अकेले नहीं आ सकते और ना ही वो सेंटेंस बन सकते हैं। वो कैसे? एग्जाम्पल के तौर पे, when Rahul got home, समझना मेरी बात। सबसे पहला सवाल, क्या ये एक सेंटेंस है? जब राहुल घर आया, ये एक सेंटेंस है? ये एक सेंटेंस है। जब राहुल घर आया तो क्या? तो वही वाली बात होगी, मेरा पिया घर आया तो क्या? क्या करें भाई, पिया आया है तो। पूरी बात तो बताओ, कंप्लीट मीनिंग कहाँ है इसके अंदर? तो भाई ये एक सेंटेंस नहीं है when Rahul got home. Mahima ji कह रही हैं ये फ्रेज है। फ्रेज कैसे हो गया? इसके अंदर सब्जेक्ट वर्ब नहीं दिख रहा आपको? एक सब्जेक्ट और एक वर्ब अगर दिख जाए तो वो फ्रेज नहीं होता है। क्या होता है वो? क्लोज। तो ये सेंटेंस तो नहीं है लेकिन क्लोज है। मुझे कैसे पता लगा? सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट से भाई। सब्जेक्ट वर्ब कॉम्बिनेशन दिखाई दे रहा है तो क्लोज होता है। तो कौन सा क्लोज है, इंडिपेंडेंट कि डिपेंडेंट? ये अधूरा नहीं लग रहा है आपको? डिपेंडेंट है इसलिए भाई, क्योंकि अभी इसको किसी और के सहारे की जरूरत है। अब आ जाओ नीचे, ठीक है, अब आ जाओ नीचे। मैंने कहा when Rahul got home he ate dinner. सबसे पहला सवाल, क्या पूरा का पूरा एक सेंटेंस है? पूरा? हाँ भाई, फुल स्टॉप लगी हुई है, सेंटेंस ओवर हो गया। क्लोज कितने हैं? क्लोज कितने हैं? दो। कैसे पहचाना? सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट और subject verb combination. Clause number one, clause number two. कौन सा इंडिपेंडेंट है, कौन सा डिपेंडेंट है? अगर मैं बोलूं सिर्फ ही एट डिनर तो ये अकेला आ सकता है? आ सकता है। अगर मैं बोलूं when Rahul got home, ये अकेला नहीं आ सकता, अधूरा मीनिंग दे रहा है। तो कहने का मतलब ये वाला इंडिपेंडेंट है और ये वाला डिपेंडेंट है।
I hope मेरा पॉइंट समझ में आ गया। उसी को वो बचपन में बोलते थे, जो इंडिपेंडेंट होता है इसी को प्रिंसिपल क्लोज बोलते थे, और जो डिपेंडेंट होता है इसे सबऑर्डिनेट क्लोज बोलते थे। ठीक है, वो नाम में मत जाओ आप, बस इंडिपेंडेंट डिपेंडेंट से याद करो। जितने भी डिपेंडेंट क्लोजेस होते हैं जनरली ऐसे वर्ड से शुरू होते हैं, when, while, if, unless, although, as soon as, as long as, because, since, et cetera. ये एंड में ना फुल स्टॉप नहीं आएगा, ये टाइपिंग एरर है, ये आएगा नहीं, हटा देना इसे, ठीक है, गलती से लिख दिया, कोई बात नहीं। अच्छा मुझे ये बताओ, जो आपके सामने लिखा हुआ है ये while he was playing, जब वो खेल रहा था, तो क्या ये एक सेंटेंस है? नहीं भाई, सेंटेंस नहीं है, क्योंकि अधूरा मीनिंग दे रहा है। जब वो खेल रहा था तो क्या, लेकिन क्या ये एक फ्रेज है? नहीं सर, फ्रेज भी नहीं है, क्योंकि इसके अंदर एक सब्जेक्ट है और एक वर्ब का कॉम्बिनेशन है, तो ये एक क्लोज है। और मैं पूछूं कौन सा है तो कह देना डिपेंडेंट है, dependent. Similarly if you come here, sentence है? नो। क्या क्लोज है? हाँ जी। कैसे पता लगा? सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट है। कौन सा क्लोज है? डिपेंडेंट। लेकिन अगर मैं बोलूं while he was playing I was working, अब समझ में आ रहा है ना सबको? ये कंफ्यूजन दूर हो रही है ना सबकी? ये पूरा का पूरा तो एक सेंटेंस है, अब जिसमें दो दो क्लोजेस हो गए, पहले वाला डिपेंडेंट है और दूसरे वाला इंडिपेंडेंट है, क्योंकि वो अकेले भी लिख सकते हो आप। I was working को जनरली भी आप कहीं पे भी लिख सकते हो। Similarly if you come here I shall help you, I shall help you. अब ये पूरा का पूरा एक सेंटेंस हो गया जिसमें दो दो क्लोजेस हो गए, क्लोज नंबर वन और क्लोज नंबर टू, जिसमें ये वाला डिपेंडेंट और ये वाला इंडिपेंडेंट। क्लोजेस की सारी इतनी ही बातें थी, इसके अलावा कुछ नहीं जानना है, क्योंकि हमें बेसिक नॉलेज ही चाहिए अभी फंडामेंटल्स में। ठीक है भाई, वैसे तो और भी क्लोजेस में एडजेक्टिवल क्लोज है, ठीक है, और प्रेपोजिशनल क्लोजेस आपको देखने को मिलते हैं। प्रेपोजिशनल नहीं, एडजेक्टिवल दिख जाएगा, एडवर्बियल दिख जाएगा, फ्रेजेस में भी दिखते हैं हमको ये सारी चीजें, लेकिन वो जानना ही नहीं है आपको अभी, ठीक है ना, हमें बस यहीं तक सीमित रहना है। अच्छा, फ्रेज और क्लोज की पूरी हो गई हो गई। अब अगर मैं कुछ भी आपको लिख के दूं तो आप तुरंत बता दोगे कि फ्रेज है क्लोज है? हाँ, कोई भी बता देगा। मैंने बोला अ वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, क्या है ये? अब लगेगा आपको कंप्लीट मीनिंग दे रहा है, लेकिन भाई ये दे नहीं रहा है कंप्लीट मीनिंग, ये क्लोज हो ही नहीं सकता। क्लोज होने के लिए क्या चीज मैंडेटरी है? सब्जेक्ट और वर्ब का होना। लेकिन अगर मैं बोलूं अ वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और आगे मैंने इसी को कंटिन्यू कर दिया हैज बीन आस्क्ड, बहुत महत्वपूर्ण सवाल पूछा गया। अब यहाँ पे वर्ब भी आ गई है, वर्ब आ गई है, इधर सब्जेक्ट आ गया, सब्जेक्ट वर्ब मिलके क्लोज बन गया। I hope point clear. चलिए जी, इसी के साथ अब हम बात करेंगे parts of speech की, ठीक है। वैसे तो parts of speech को हम टॉपिक्स में पढ़ेंगे आगे चल के, ठीक है, अलग अलग चैप्टर को अलग अलग तरीके से डील करेंगे, बारीकियां जानेंगे, noun, pronoun, verb, adjective, adverb सब जानेंगे अच्छे से, ठीक है। लेकिन अभी हम क्या कर रहे हैं, उनका ओवरव्यू लेंगे, बस ओवरव्यू। कारण अभी ओवरव्यू इसलिए लेंगे क्योंकि आग, मैंने क्या बोला था कल की क्लास के अंदर, सारी चीजें इंटरकनेक्टेड हैं। एक चीज को समझने के लिए दूसरी पढ़नी पड़ेगी, दूसरी को समझने के लिए तीसरी पढ़नी पड़ेगी, है कि नहीं है? तो ऐसे केसेस में क्या होता है, अगर आपको पहले से ही एक बार सारे parts of speech की बेसिक नॉलेज भी है ना, तो आगे चीजें समझना थोड़ा सा आपके लिए आसान हो जाता है। समझ में आया? तो इसलिए मैं आपको ओवरव्यू दे रहा हूँ, डिटेल में नहीं अभी बता रहा हूँ, डिटेल में तो आगे चल के जानेंगे, क्योंकि फंडामेंटल्स है इसलिए जस्ट जानेंगे बस, जिस्ट मतलब ऊपर ऊपर से। करें मैं शुरुआत शुरुआत करेंगे एक सवाल से। सबसे पहली चीज कि parts of speech क्या होता है, क्या होता है parts of speech बताओ। पता था मुझे, नाउन, प्रोनाउन, वर्ब, एडवर्ब, ये अच्छा सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट, बहुत बढ़िया, वर्ड्स होते हैं, बहुत बढ़िया। मैंने आपसे पूछा था कि parts of speech क्या होते हैं और कुछ बच्चे बताने लगे parts of speech कौन कौन से होते हैं। शब्दों में आप डिफरेंस देख रहे हो? हम्म शब्दों में डिफरेंस देख, मैंने पूछा था कि parts of speech क्या होते हैं और बच्चे जवाब दे रहे हैं नाउन, प्रोनाउन। ये तो आंसर क्या हो गया, parts of speech कौन कौन से होते हैं, ये तो इसका आंसर है, है ना। पहले जानो कि क्या होते हैं parts of speech, इसको समझेंगे एक छोटे से स्लाइड में जो बातें लिखी हैं उसके थ्रू, ठीक है। लैंग्वेज है, वर्ड्स है, पार्ट्स हैं। अगर मैं किसी भी भाषा की बात करूं, हिंदी, इंग्लिश, पंजाबी, कोई भी लैंग्वेज उठा लूं, अभी इंग्लिश पढ़ रहे हैं तो इंग्लिश की बात करते हैं, कोई भी लैंग्वेज है तो क्या वो वर्ड से बनी है? मैं वैसे पूछना चाहता हूं आपसे, कोई भी लैंग्वेज है क्या वो वर्ड से बनी है? बनी है वर्ड से, ठीक है। जैसे मैंने बोला कि my name is Tarun, तो इसके अंदर वर्ड्स हैं कि नहीं है? है, my name is Tarun, words use करता रहा हूँ। तो कोई भी लैंग्वेज की मैं बात करूँ तो हमें पता है कि वो बनी है वर्ड से, ठीक है। हम सब जानते हैं ये बात अच्छे से। आपको पता है वर्ड्स को लैंग्वेज में एक और नाम से भी जाना जाता है, उसको हम लोग अंग्रेजी भाषा में स्पीच भी कहते हैं। अब आप बोलोगे सर स्पीच हम कुछ भाषण को नहीं कहते हैं। हाँ भाई, भाषण को भी कहते हो। एक्चुअल में एक शब्द के कई सारे मीनिंग हो सकते हैं। स्पीच का मतलब भाषण भी होता है, स्पीच का मतलब शब्द भी होता है।
तो जब मैंने कहा कि जो लैंग्वेज है वो आपकी वर्ड से बनी है, तो क्या मैं ऐसा भी बोल सकता हूँ कि लैंग्वेज आपकी स्पीच से बनी है? ऐसा बोल सकता हूँ? बोल सकता हूँ। तो जैसे मैंने कोई भी एग्जाम्पल लिया, मैंने कहा था कि I am Tarun या my name is Tarun, ऐसा कोई एग्जाम्पल जब मैंने लिया कि my name is Tarun, ठीक है, या he is going, कुछ भी एग्जाम्पल लिया, तो अगर कोई लैंग्वेज है, अगर वो वर्ड्स से बनी है, तो आपको पता है वर्ड्स के भी पार्ट्स होते हैं। बिल्कुल है भाई। कोई वर्ड ऐसा हो रहा होता है जो नाम बता रहा होता है, कोई ऐसा होता है जो काम बता रहा होता है, कोई ऐसा हो रहा होता है जो विशेषता बता रहा होता है, समझ रहे हो? कोई ऐसा शब्द होता है जो जोड़ रहा होता है। समझ में आ रहा है कि पॉइंट्स नहीं आ रहा है? तो एक्चुअल में क्या है कि लैंग्वेज भले ही वर्ड्स से बनी है, लेकिन वर्ड्स के भी पार्ट्स हैं, अलग अलग पार्ट्स होते हैं। कोई शब्द क्या काम करता है तो कोई शब्द क्या काम करता है, तो उसी को हम लोग बोलते हैं, या तो आप बोलते हैं पार्ट्स ऑफ वर्ड्स या फिर आप क्या बोलते हैं parts of speech. ठीक है। तो अगर मैं इंग्लिश लैंग्वेज की ही बात करूं, इंग्लिश लैंग्वेज में वर्ड्स या मैं स्पीच की बात करूं, तो उसके टोटल पता है कितने पार्ट्स हैं? टोटल एट पार्ट्स हैं। मतलब अगर इंग्लिश लैंग्वेज में आप शब्दों को कैटेगराइज करने लग जाए तो आठ ही कैटेगरीज हैं। मतलब किसी भी शब्द को बस आपको उन आठ कैटेगरीज के अंदर ही डाल सकते हैं, उसके अलावा कहीं नहीं डाल सकते। और वो आठ कैटेगरीज कौन कौन सी हैं? Noun, pronoun, verb, adverb, adjective, preposition, conjunction और इंटरजेक्शन। नाइन्थ कैटेगरीज भी होती है आर्टिकल्स, मैंने बताई हुई है बच्चों को, लेकिन वो अलग से कोई कैटेगरी नहीं है भाई। आर्टिकल्स एक तरीके से एडजेक्टिव का ही पार्ट होते हैं, ठीक है, एडजेक्टिव का ही पार्ट होते हैं, इसलिए उसको अलग से नाइन्थ कैटेगरी बनाते नहीं है, आठ ही रहती है। क्लियर? तो क्या सबको क्लियर है पहले parts of speech क्या है, कैसे बने हैं? ठीक है जी। अब वन बाय वन सबके बारे में बातें करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे वर्ब के बारे में। बचपन से हम ये चीज पढ़ते आ रहे हैं कि वर्ब जो होती है वो क्रिया होती है, एक्शन को बताती है, पढ़ते हैं, बिल्कुल सही बात है। ऑल्दो वर्ब इससे ज्यादा डिटेल में है, transitive, intransitive, finite, non finite, infinitive, gerund, participle, लेकिन वो सब कब की बातें हैं? बाद की। अभी क्या ले रहे हैं? ओवरव्यू। तो अभी वही बात जानो जो आपको पता है, क्या कि वर्ब एक तो एक्शन बताता है और एक स्टेट बताता है। किसी काम का करना या होना क्या कहलाता है? वर्ब। बेसिक सा पॉइंट है। मैं डेली न्यूज़पेपर रीड करता हूं, करता हूं, एक्शन है, तो क्या है? वर्ब है। वो हैरी पॉटर का फैन है, है वो है, स्टेट बताई जा रही है, क्या है ये? वर्ब है। तो एक्शन और स्टेट बताने वाले शब्द बेसिकली क्या होते हैं? वर्ब होते हैं। ये तो होगी बच्चों वाली बात। नाउन के बारे में बात करें तो नाउन भी हम बचपन में पढ़ते हैं। नाउन एक नेमिंग वर्ड होता है ना, किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान या भाव के नाम को संज्ञा कहते हैं। टीचर ऐसे पढ़ाया करता था और एग्जाम्पल भी कुछ चुनिंदा रटवाया करता था। व्यक्ति, वस्तु, भाव या स्थान के नाम को संज्ञा कहते हैं, जैसे रमेश दिल्ली मेज, हिंदी में पढ़वा दिया, उसी को इंग्लिश से रिलेट करवा दिया, नहीं।
खैर, नाउन में लेकिन एक्स्ट्रा बातें हम जानेंगे। नाउन एक नेमिंग वर्ड तो होता है, लेकिन नाउन की दो तीन खास बातें आप जानो कि अगर आपको किसी भी वर्ड के पहले किसी भी वर्ड के पहले अगर आपको आर्टिकल लिखा दिखाई दे रहा है, आर्टिकल क्या होते हैं दोस्तों? ए, एन और दा। अगर किसी भी वर्ड के पहले आर्टिकल दिखाई दे रहा है तो ध्यान रखिएगा आर्टिकल अंग्रेजी भाषा में एक ही शब्द के लिए आता है और वो शब्द क्या है? नाउन। आर्टिकल और किसी के लिए नहीं आता है। अगर अगर मान लो कोई वर्ड लिखा हुआ है, कोई भी वर्ड लैंग्वेज में, उसके साथ अगर आप एस या ई एस लगा देते हैं और वो शब्द प्लूरल बन जाए तो वो शब्द भी क्या होगा भाई? नाउन। दो बेसिक बातें ध्यान रखना, तीन बेसिक बातें हैं एक्चुअली। एक तो नेमिंग वर्ड, एक किसी भी वर्ड के लिए आर्टिकल आए तो वो नाउन है, और जिस वर्ड के साथ आप एस या एस लगा के प्लूरल बना दो तो वो नाउन है। जैसे मैंने कहा राहुल स्टेज इन मुंबई, तो ये पर्सन का नाम है और ये जगह का नाम है, तो यहाँ तो साफ साफ हमको दिख रहा है कि ये नाउन है। लेकिन अगर मैं ऐसा बोल दूं आपको एग्जाम्पल के तौर पे, मैंने कहा अ गर्ल, तो अब ये किसी का नाम तो नहीं दिख रहा है ये, लेकिन आपको इतना पता लग रहा है गर्ल के पहले आर्टिकल है तो भाई क्या है ये? नाउन है। समझ में आ रहा है? जैसे अगर मैं सिर्फ गर्ल लिख दूं तो मैं आपसे पूछूं क्या ये नाउन है, आप बोलोगे जी सर। मैंने कहा कैसे? आपने कहा सर इसके साथ एस या एस लगा के देख लो, प्लूरल बन जाएगा, गर्ल्स बन जाएगा, बन जाएगा, तो मतलब ये भी क्या है? नाउन है। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? मैंने बोला अ कंट्री नाउन है, हाँ जी, कैसे पता लगा? आर्टिकल है भाई। मैं नहीं लिखता मान लो अ आर्टिकल, सिर्फ कंट्री बोलूं तो प्लूरल बन जाएगा इसका, कंट्रीज, हाँ बन जाएगा, देश और बहुत सारे देश, तो कंट्री वैसे भी आपको पता लग गया क्या है, नाउन है। ये तो दो मेथड है पहचानने के, ऐसे कम से कम सात आठ मेथड हैं, वो आगे चल के डिस्कस करेंगे। अभी जो बताया वो समझ में आया, आ गया, ठीक है जी। आगे चलें, आगे चलते हैं। अभी इनकी जरूरत पड़ेगी, बार बार जरूरत पड़ेगी, तो थोड़ा सा ध्यान रखना इन चीजों को, क्लियर। उसके बाद आता है शब्द आपके सामने प्रोनाउन, ठीक है। प्रोनाउन क्या है? प्रोनाउन एक ऐसा वर्ड है जो नाउन को रिप्लेस करता है। प्रोनाउन एक ऐसा वर्ड है जो नाउन को रिप्लेस करता है। जैसे मैंने कहा सोनाली is a bibliophile, और अगर मैं यहाँ पे सोनाली ही लिख दूं दोबारा से, Sonali carries a book with her everywhere. Bibliophile क्या होता है? बिब्लियोफाइल मतलब जिसको बुक से बहुत ज्यादा प्यार हो, किताबों से बहुत प्यार हो। बिब्लियो मतलब बुक्स होता है, फाइल मतलब फिल, जो ये रूट वर्ड है इसका मतलब होता है लवर, है ना। जैसे फिलोसफी है ना, फिलैंथ्रोपिस्ट सुनते हैं, उसमें आता है फिल शब्द जहां पे भी आ जाए वो लवर से रिलेटेड होता है।
तो सोनाली किसी पर्सन का नाम है बच्चे, नाम है, नेमिंग वर्ड है। तो अगर मैं दोबारा बोल दूंगा कि सोनाली बिब्लियोफाइल है और सोनाली हमेशा बुक लेके जाती है जहां भी जाती है, सोनाली सोनाली रिपीट नहीं हो रहा है, हो रहा है। तो इससे क्या होता है कि भाई नाउन की रिपीटेशन हो रही है, सेंटेंसेस में भद्दापन आता है, ऑकवर्डनेस आती है। तो सेंटेंस में ब्यूटी मेंटेन करने के लिए हम सोनाली की जगह शी बोल सकते हैं। हाँ जी, थोड़ी सी ब्यूटी मेंटेन होगी। तो ये she actual में क्या होता है, शी ये प्रोनाउन है, I, we, you, he, she, it, they सब प्रोनाउन है। ये एक्चुअल में करते क्या है, ये नाउन को रिप्लेस करते हैं। क्यों करते हैं? क्योंकि नाउन की रिपीटेशन को अवॉइड करना होता है। क्यों? क्योंकि उससे भद्दापन और सेंटेंस में ऑकवर्डनेस आ रही होती है। बोलो हाँ, रीजन पता लग गया क्यों रिप्लेस करते हैं। चलिए जी, उसके बाद अगला जो वर्ड आपके सामने आता है एडजेक्टिव। अब ये एडजेक्टिव नहीं होता, इसका जो डी होता है ये साइलेंट होता है। ए और जे वाला जो डी है इसके बीच में हमेशा साइलेंट रहता है, ध्यान रखिएगा। क्या बोलते हैं इसे? एडजेक्टिव, एडजेक्टिव, एडजेक्टिव नहीं, एडजेक्टिव भी नहीं। ऑल्दो फर्क नहीं पड़ता कुछ, लेकिन स्टिल बेसिक शब्द की प्रोनाउंसिएशन अगर आपको पता होगी तो मुझे लगता है कि सही रहेगा। हाँ कि ना? जैसे एक वर्ड है एडजेसेंट, सही है, एडजेसेंट सही है, ए और जे के बीच का डी साइलेंट है, एडजेसेंट। मैंने बोला एडजॉइनिंग, सही है, एडजॉइनिंग, एडजॉइनिंग एरिया है, नहीं है। क्या बोलेंगे सर? साइलेंट के पीछे क्या कॉन्सेप्ट्स है भाई? वो फोनेटिक्स है, वो अलग चीज है, that is अलग ब्रांच। उसको पढ़ने के लिए आपको दूसरी दिशा में जाना पड़ेगा जो कि आपकी कंपटीशन से रिलेटेड नहीं है। बोलो पढ़ना है फिर वो तो एक काम करो, फिर दूसरा सब्सक्रिप्शन लेना पड़ेगा, फिर दूसरी एप्लीकेशन पे जाना पड़ेगा, वहां आना पड़ेगा, वहां पढ़नी पड़ेंगी वो चीजें। ये हम हैं, ये हमारा लैपटॉप है, ये पढ़ाई हो रही है, ये इस टाइप का एक्शन छोड़ना है तो फिर फोनेटिक्स सीखने पड़ेंगे। नहीं, उसके लिए कौन सा सब्सक्रिप्शन होता है? उसके लिए आपको अपनी फ्लुएंसी स्पोकन इंग्लिश को अच्छा करना पड़ेगा। फोनेटिक्स साउंड से रिलेटेड है। बहुत सारे ऐसे शब्द हैं जिनकी प्रोनाउंसिएशन हमको नहीं पता होती है, हम लोग बात करते हैं। ये मैं बताता हूँ बच्चों को अक्सर बेसिक शब्दों के बारे में। बच्चे कहते हैं डेप्ट, डेप्ट है ना, डेट होता है, ये बी साइलेंट होता है, है ना। हम लोग बोलते हैं सबटल, सबटल थोड़ी है, सटल होता है, ये बी साइलेंट होता है। हम लोग बोलते हैं कोम्ब, ये बी साइलेंट होता है, है ना। रिसिप्ट बोलते हैं बहुत बार, रिसिप्ट, रिसिप्ट नहीं होता, ये पी साइलेंट होता है, रिसीट है ना। आइलैंड बिल्कुल सही। और भी बहुत सारे वर्ड्स हैं, जैसे कॉम है ना ये, तो ये क्या होता है, टी ओ एम बी, ये क्या है, क्या है ये, टोम, ये टूम है, टूम, ये टोम नहीं है, टूम। हाँ, टूम ब नहीं, टूम, टूम मतलब कबर। तो बहुत सारे ऐसे शब्द हैं। तो बेसिकली आपको अलग से कुछ जाके ऐसे शब्दों की लिस्ट नहीं देखनी है कि कौन से शब्दों में क्या साइलेंट है और किसको कैसे बोला जाता है। वो पढ़ते पढ़ते आपके सामने आते रहेंगे, जो जो आते रहेंगे वो मैं बताता चलूंगा। अरे बोलो हाँ, आपके रिक्वायरमेंट है टेक्निकल चीजें जानना, ग्रामेटिकल कॉन्सेप्ट जानना, रीडिंग की सेंस को बढ़ाना, वोकैबुलरी अच्छी करना, राइटिंग स्किल्स अच्छी होना। स्पोकन इंग्लिश आपकी रिक्वायरमेंट नहीं है, क्योंकि इंटरव्यू में आप इंग्लिश बोलो चाहे ना बोलो, अनलेस you are confident, उससे कुछ फर्क नहीं पड़ता। पॉइंट समझ में आ रहा है कि अपनी बातों को बस अच्छे से कन्वे कर पा रहे हो तब भी सिलेक्शन हो जाता है। ठीक है जी, लिखना अच्छा आना चाहिए, पढ़ना अच्छा आना चाहिए, अशुद्धिकरण को छांटना आना चाहिए। ये रिक्वायरमेंट है आपकी एस बी आई और आई बी पी एस की या किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन की। फ्लुएंसी नहीं है तो वो नहीं है तो उस पर फोकस नहीं करते हैं हम इतना। किसी की अच्छी है तो बहुत अच्छी बात है। और दूसरी चीज, वो वैसे भी माहौल से अच्छी होती है, वो ऐसे अच्छी नहीं होती है कि कोई आके आपसे दो दिन बात करेगा तो इंग्लिश अच्छी हो जाएगी। अगर मैं आपको सिखा भी दूंगा तो उसके लिए तब भी आपको माहौल चाहिए होगा, चाहिए होगा कि नहीं चाहिए होगा? क्योंकि ये भी एक तरीके की क्या है, जैसे मसल्स को आप जब तक काम करते रहोगे तो वो बनती रहेगी, है ना। अब आप एक्सरसाइज करना छोड़ दोगे तो वो ढीली पड़ जाएंगी। तो ये स्किल ही है स्पोकन, और क्या है। बोलोगे तो आप फ्लुएंट रहोगे, नहीं बोलो। अब मैं कॉलेज में था, यूनिवर्सिटी में जब मैं था तो हम बोलते थे, क्योंकि वहां बोलनी पड़ती थी, we are bound to speak that language, क्योंकि लोग अलग अलग रीजन से बिलोंग करते थे, वहां पे बोलते ही नहीं थे। तो बोलते भी थे तो मतलब आपको ऐसा फील कराते थे कि आप मतलब क्या ही हो, कौन से ग्रह से आए हो, तो बोलनी पड़ती थी वहां पे। अब जब से पढ़ाना शुरू किया तब से कम्युनिकेशन कैसी हो रही है, ऐसी साधारण सिंपल भाषा में हो रही है, जैसे आप और हम घर पे या आम बोलचाल की लाइफ में नॉर्मल बातें करते हैं, है ना। तो वो फ्लो टूट जाता है। तो डिपेंड करता है कि आपका माहौल कैसा है, समझ रहे हो इस चीज को? क्योंकि बिना माहौल के आप अंग्रेजी सीख, और अंग्रेजी का कोई भाषा ही नहीं सीख सकते, क्योंकि किसी ना किसी से तो कम्युनिकेट करोगे या नहीं करोगे कम्युनिकेट, या अपने आप से ही वो शीशे में देख के बोल लो, दो दिन बोलोगे, पांच दिन बोलोगे, उसके बाद लगेगा कि बेवकूफ हो यार, सारा दिन खुद से ही बोले जा रहा हूँ। यस और नो? हाँ, स्कूल में होता था कि भाई दो रुपए फाइन लग गए, पांच रुपए फाइन लगा देंगे, इंग्लिश नहीं बोलोगे तो अरे तुम फाइन लो यार, तुम पांच लो यार, है? बोलेंगे हिंदी। स्कूल में चलता था ऐसा नहीं। लेकिन भाई अभी जो लोगों ने थोड़ा हवा बना रखा है ना, वो इंग्लिश का, वो स्पोकन इंग्लिश को लेके ही बना रखा है कि जिसकी भाई अंग्रेजी अच्छी बोलने में अच्छा है तो पता नहीं कौन सा कहाँ का देवता है, है? ये तो ऐसा प्राणी है, पता नहीं इसको कितना ही महाज्ञान की प्राप्ति हुई हुई है। तो मेरे दोस्त, आप जिस एग्जाम की तैयारी कर रहे हो ना, आप फ्लुएंट हैं नहीं है उससे कुछ फर्क नहीं पड़ता, लेकिन मैंने क्या बोला, रीडिंग स्किल्स अच्छी होनी चाहिए, राइटिंग स्किल्स अच्छी होनी चाहिए, ग्रामेटिकल नॉलेज आपकी अच्छी होनी चाहिए, वोकैबुलरी आपकी शब्दावली बहुत अच्छी होनी चाहिए। और एक चीज और बताऊं, जब ये सारी चीजें अच्छी हो जाती है ना तो आपका इतना अच्छा बेस बन जाता है लैंग्वेज का कि अगर आप अब स्पोकन इंग्लिश पे भी फ्लो बनाएंगे ना तब भी आपका बन जाएगा, आप सीखना चाहें तो, किसी इन्वायरमेंट में चले जाएं तो। क्या बात समझ में आ रही है भाई? ठीक है जी। अभी आते हैं एडजेक्टिव पे, क्योंकि रह जाएगा भाई, रह जाएगा ये, ठीक है। अब ये जो एडजेक्टिव है इसके अंदर आपको एडी दिखाई दे रहा है, दिखाई दे रहा है? ये एडी चोटी वाला वो एडी नहीं है, एडी, एडी मतलब एडिशन। क्या है जी? एडिशन। तो मतलब ये शब्द किसी शब्द के साथ जुड़ता है, बोलो हाँ। किसके साथ जुड़ता है? ये नाउन या प्रोनाउन के साथ जुड़कर उसको मॉडिफाई करता है। किसके साथ? नाउन या प्रोनाउन के साथ। नाउन क्या होता है? नाउन क्या होता है? Naming word. और कैसे पहचानते हैं? आर्टिकल से। और कैसे पहचानते हैं? एस ई I S से। प्रोनाउन क्या होता है? जो नाउन को रिप्लेस करे। तो पढ़ लिया ना नाउन प्रोनाउन आपने पढ़ लिया। अब मैं बोलूं कि she has a red hat. अच्छा चलो इसको मारो गोली, इसको देखो, यहां अलग से देखो। मैंने कहा अ गर्ल, गर्ल का parts of speech क्या है? नाउन है। अगर मैं ऐसा बोल दूं अ ब्यूटीफुल गर्ल, तो अब आप मुझे ये बताओ क्या ब्यूटीफुल नाउन हो गया क्या? नहीं, ब्यूटीफुल नाउन हो गया क्या? अरे नहीं भाई, अभी भी आर्टिकल जो है वो गर्ल के लिए ही आया हुआ है, बस ये बीच में मॉडिफाई करने वाला वर्ड आ गया। कैसी गर्ल? ब्यूटीफुल गर्ल। कैसी लड़की? सुंदर लड़की। तो कंफ्यूज मत होना कि सर आपने कहा था जिसके लिए आर्टिकल आते हैं वो वर्ड नाउन होता है, भाई वो उसी के लिए आया। सर मुझे कैसे पता लगेगा उसके लिए आया है? कॉमन सेंस है ना, अगर मैं एक ही जगह यहाँ टू बोल दूंगा तो चेंज कौन होगा, ब्यूटीफुल की गर्ल्स? कौन सा शब्द चेंज करोगे? किसको चेंज कर रहे हो? गर्ल को कर रहे हो ना। तो अभी ये दो भी किसके लिए आया हुआ है? गर्ल के लिए। सिंगुलर से प्लूरल किसका बनता है? नाउन का ही तो बनता है ना। तो ये अभी भी क्या है? एडजेक्टिव है। आपको मेरा पॉइंट समझ में आ रहा है क्या सबको अच्छे से? ऐसे अगर मैं बोलूं she has a red hat, तो ये ए आर्टिकल किसके लिए है? हैट के लिए है ना बच्चे, नाउन है। कैसी हैट है? रेड हैट, तो ये एडजेक्टिव है। ऐसे उसने बोला the southern lights are beautiful. सबसे पहले बताओ ये दा किसके लिए है? सदर्न के लिए या लाइट्स के लिए? लाइट्स के लिए है ना। कैसी लाइट? सदर्न लाइट्स मॉडिफाई कर रहा है तो एडजेक्टिव है।
अच्छा आगे भी देखो ब्यूटीफुल लिखा हुआ है, ब्यूटीफुल किसको बोला जा रहा है? चलो आप खुद बताओ ब्यूटीफुल किसको बोल रहे हैं? लाइट्स को बोल रहे हैं, सदन को थोड़ी बोल रहे हैं, लाइट्स को। नाउन को फिर बारे में जो मॉडिफाई करे वो भी क्या है? एडजेक्टिव है। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है सबको अच्छे से? कोई दिक्कत? मैंने कहा he is smart. अब आप मुझे बताओ स्मार्ट किसको बोला जा रहा है? ही को ना। तो ही क्या है? प्रोनाउन है। तो प्रोनाउन के बारे में जो बताए, प्रोनाउन को मॉडिफाई करे, उसको उसके साथ जुड़ के उसको जो मॉडिफाई करे। अब जुड़ने का मतलब ये नहीं होता कि पहले जुड़े, पीछे भी हो सकता है। जैसे यहाँ पे तो पहले जुड़ रहा है इसके, लेकिन यहाँ पे आगे आ रहा है, तो उससे कुछ फर्क नहीं पड़ता। ठीक है, क्लियर? बस मॉडिफिकेशन होनी चाहिए। ऐसे ही अगला जो शब्द है आपके सामने एडवर्ब। अब आपके दिमाग में एक लॉजिक आने वाला है। आप कहोगे सर पिछले ही वर्ड में आपने ये बताया इस एडी का मतलब एडिशन होता है, तो क्या यहाँ पे भी इस एडी का मतलब एडिशन है? हाँ भाई, इसका मतलब भी एडिशन होता है। ये भी शब्द जुड़ता है। किसके साथ जुड़ता है जी? तीन शब्दों के साथ जुड़कर उनकी मॉडिफिकेशन करता है। कौन कौन से शब्द हैं जी? पहला है वर्ब के साथ जुड़कर, दूसरा एडजेक्टिव के साथ, तीसरा किसी दूसरे एडवर्ब के साथ। तीन शब्दों को मॉडिफाई करता है, वर्ब, एडजेक्टिव, एडवर्ब। कभी भूल जाओ तो ये किस किस को मॉडिफाई करता है, तो तीनों शब्द इसी के अंदर है। वो पूछो कैसे? वर्ब को करता है, करता है। एडजेक्टिव को करता है, करता है। खुद किसी दूसरे एडवर्ब को करता है, हाँ जी करता है। सारे इसी में है ना, ध्यान रखना। बेसिक एग्जाम्पल दूं पहले, बेसिक एग्जाम्पल देता हूं। मैंने कहा कि she is walking, she is walking slowly. Slowly क्या है इसके अंदर भाई? स्लोली क्या है इसके अंदर? एडवर्ब है। कैसे पता लगा? Is walking क्योंकि वर्ब है, और कैसे चल रही है, धीरे चल रही है। चलना क्या है? एक्शन। वर्ब को जो मॉडिफाई कर दे वो क्या होता है बेटा? एडवर्ब। यस और नो? मैंने कहा she is very beautiful, she is very beautiful. सवाल मैं आपसे पूछना चाहता हूं, मुझे ये बताओ कि इस सेंटेंस में ब्यूटीफुल किसको कहा जा रहा है? तो आप बोल रहे हो कि शी को। शी क्या है? प्रोनाउन। प्रोनाउन के बारे में जो बताए वो क्या होता है? एडजेक्टिव। कितनी सुंदर, बहुत सुंदर। एडजेक्टिव को भी जो मॉडिफाई कर दे, एडवर्ब। मैंने आपको बोला she is walking very slowly, very slowly. I hope my point got clear. वो चल रही है, is that a verb?
कैसे चल रही है? स्लोली चल रही है। वर्ब को मॉडिफाई कर रहा है एडवर्ब। कितना स्लोली? वेरी स्लोली, बहुत धीरे। तो एडवर्ब को भी जो मॉडिफाई करते हैं वो भी क्या होता है? एडवर्ब। क्या ये पॉइंट सबको क्लियर है? एडवर्ब तीन वर्ड्स को मॉडिफाई करता है, वर्ब को जो कि यहाँ देखा, एडजेक्टिव को जो कि यहाँ देखा, और एडवर्ब को जो कि यहाँ देखा। वो बोलती है, क्या ये वर्ब है? बोलना एक्शन। कैसे बोलती है? तेजी से बोलती है। वर्ब को मॉडिफाई कर रहा है तो एडवर्ब हुआ। पश्मीना शोल, ये एक ही नाम है, ध्यान रखिएगा, पूरा का पूरा नाउन है pashmina shawl. Pashmina shawl slowly adverb कैसे होगा? Please repeat. बाकी सब समझ में आ गया? स्लोली एडवर्ब समझ में नहीं आया है, बल्कि बाकी नहीं आना चाहिए था, स्लोली वाला आना चाहिए था। कैसे काम चलेगा, इतनी बेसिक चीजें नहीं समझ में आएंगी तो। अभी तो कुछ शुरू ही नहीं किया कोर्स मैंने, अभी तो बस ऐसे ही चल रहा है, अभी तो मैं आपका बेस उठा रहा हूं, चार दिन तो यूं ही चलेगा। खैर कोई बात नहीं, समझा देंगे दोबारा से। Pashmina shawl is very comfortable. मुझे ये बताओ कंफर्टेबल किसको कहा जा रहा है? अरे कंफर्टेबल किसको कहा जा रहा है? पश्मीना शॉल को। और वो क्या है? नाउन है, क्योंकि नाम है भाई। तो नाउन के बारे में जो बताए वो क्या होता है? एडजेक्टिव। कितनी कंफर्टेबल? बहुत। तो एडजेक्टिव को जो मॉडिफाई कर दे वो क्या है? एडवर्ब। चलो देख लो अगले सेंटेंस में स्लोली एडवर्ब कैसे है। वो नरेट कर रही है, समझना इस चीज को, क्या नरेट कर रही है? इंसिडेंट। लेकिन कैसे नरेट कर रही है? She is narrating how, कैसे नरेट कर रही है? धीरे नरेट कर रही है। नरेट मतलब बता रही है, धीरे धीरे बता रही है। वर्ब को जो मॉडिफाई, क्योंकि ये तो नाउन है ना, the article लगा हुआ है, नहीं समझे? ये तो नाउन है ना भाई, the article लगा हुआ है। आर्टिकल किसके लिए आते हैं? नाउन के लिए आते हैं। स्लोली क्या है? तो वो कैसे नरेट कर रही है? धीरे धीरे नरेट कर रही है। तो भाई ये क्या हो गया? वर्ब को जो मॉडिफाई करेगा एडवर्ब नहीं है, नरेट को जो मॉडिफाई कर रहा है। कितना धीरे? बहुत धीरे। तो स्लोली को भी जो मॉडिफाई कर दे वो क्या है? एडवर्ब है। बेसिक सा तो पॉइंट है, इसके अंदर क्या है?
तो ध्यान रखिएगा जितने भी वर्ब के बाद how, where, when, how often या टू what extent के जवाब होते हैं ना, जनरली वो एडवर्ब होते हैं। तो अगर ये बात समझ में आ रही है तो अच्छी बात है, वरना एडवर्ब में मैं बताऊंगा ही आपको। वर्ब के बाद जनरली how का जवाब, वेयर का, व्हेन का, how often का मतलब कितनी बार और टू what extent का मतलब किस हद तक, इनके जवाब जनरली एडवर्ब होते हैं। लेकिन ये बात एडवर्ब में करेंगे। सर टुमारो वाला बता दीजिए कैसे एडवर्ब होगा। I will go tomorrow, I will go tomorrow, मैं जाऊंगा, क्या ये वर्ब है? अरे वर्ब है क्या है भाई? मैं कब जाऊंगा? कल जाऊंगा। कब जाऊंगा? कल जाऊंगा। शब्दों के चुनाव पे जाना, वर्ब को मॉडिफाई कर रहा है, एडवर्ब हुआ कि नहीं हुआ? किसका आंसर दे रहा है? व्हेन का। यस और नो? Here ले लो, आई I went there या हेयर कुछ कर लो, देख लो ना आप। I went there, मैं गया, कहाँ गया? वहां गया, कहाँ? वहां गया, गया, वर्ब को मॉडिफाई कर रहा है, एडवर्ब। किसका आंसर दे रहा है? वेयर का। समझ में आ रहा है? वो बोल रहा है she speaks fast. इधर देखो वो कैसे बोलती है, हाउ, कैसे बोलती है? तेजी से बोलती है। तो ये सारी चीजें जो नीचे नोट में लिखा हुआ है ना, इसको एडवर्ब की क्लास में पढ़ेंगे। अभी यहाँ पे ओवरव्यू का ये मतलब है कि आपको बस ये पता होना चाहिए कि एडवर्ब तीन शब्दों को मॉडिफाई करता है। क्या वो पॉइंट क्लियर है सबको कि वर्ब को, एडजेक्टिव को, एडवर्ब को? ये बेसिक नॉलेज आ गई है तो इतना काफी है अभी के लिए, है ना। वट नहीं होगा, वट अलग होता है। अरे वट होता तो मैं लिख के नहीं देता क्या? नहीं बच्चे कैसे सवाल करते हैं कभी कभी। अरे वट होता तो क्या वट इसके अंदर लिखा नहीं होता क्या? मतलब सवाल पूछना है बस किसी भी तरीके से। <clears throat> एक बच्चा कह रहा है सर how often का भी एग्जांपल दे दो। लो भाई how often का भी ले लो। I always go there, एक second, I always go there या I always go to the college. मुझे बताओ मैं हमेशा कॉलेज जाता हूं, हमेशा जाता हूं, हमेशा कॉलेज जाता, जाने वाले वर्ब को ये मॉडिफाई नहीं कर रहा भाई। हमेशा जाता हूं, how often, कितनी दफा जाते हो? हमेशा जाता हूं। नेवर गो टू कॉलेज, कभी नहीं जाता हूं। ओकेजनली गो टू कॉलेज, कभी कभी जाता हूं। समझ में आ रहा है ना? तो ये भी क्या है? एडवर्ब है। इसका भी दे दूं, इसका भी कई बार दे दिया एग्जाम्पल मैंने। She is very beautiful, She is very beautiful, किस हद तक सुंदर है, बहुत सुंदर है। एडजेक्टिव को भी जो मॉडिफाई करे, एडवर्ब हुआ कि नहीं हुआ, बहुत सुंदर, किस हद तक, टू what extent, है ना। चलो एक्चुअल में ये सारी चीजें जो है ना, how, where, when, how, ये एडवर्ब के चैप्टर में adverb of time, adverb of place, adverb of frequency, ये सारी चीजों को हम पढ़ेंगे। फिर से वही बात, आप इतना डिटेल में क्यों जा रहे हो? जितना मैंने बोला उतना समझ में आया कि नहीं आया कि वर्ब, एडजेक्टिव, एडवर्ब को जो मॉडिफाई करे वो शब्द एडवर्ब होता है। That is it, that is it. अगला शब्द, sir she is beautiful और she looks beautiful, beautiful दोनों में अलग अलग है ना, एडजेक्टिव और एडवर्ब? नहीं जी, दोनों जगह एडजेक्टिव है। जो आप पूछ रहे हैं अभी आगे चल के लिंकिंग वर्ब में क्लियर होगा, कृपया करके शांति बनाए रखें। चलें, प्रेपोजिशन, कोई बात नहीं, पूछो पूछो, सवाल आने चाहिए। देखो जब तक सवाल नहीं आएंगे आपके मन में, वो तब तक अंदर से वो जो तृष्णा है वो शांत नहीं होगी। कुछ बच्चों को लग रहा होगा हमारे लिए तो बहुत ईजी है सर, इनको क्यों नहीं समझ में आ रहा है। भाई सब सीखने आए हैं, ठीक है। लेकिन कभी कभी स्टूडेंट को ये पता नहीं लगता कि वो रेलेवेंट सवाल पूछ रहा है कि इररेलेवेंट, नहीं समझे। सवाल आना एक नेचुरल है, एक नेचुरल चीज है। मैं भी कहीं पढ़ रहा हूँ तो सवाल आएगा, लेकिन हमें कभी कभी ये पता नहीं लगता कि वो सवाल इररेलेवेंट है कि रेलेवेंट है। तो आप पूछिए जो पूछना है, कोई दिक्कत नहीं है। अगर इररेलेवेंट होगा तो मैं कह दूंगा कि इररेलेवेंट सवाल है, और रेलेवेंट होगा तो मैं जवाब दे दूंगा उसका। क्योंकि लैंग्वेज को अगर आप एक्चुअल में सीखना चाहते हैं तो वो डेढ़ दो महीने में नहीं आ सकती। अभी तो हम कंपटीशन के पॉइंट ऑफ व्यू से सीख रहे हैं, कोई बिल्कुल ही खत्म बच्चा क्या मैं उसे दो महीने में सिखा दूंगा? पॉसिबल ही नहीं है भाई, टाइम देना पड़ेगा उसे बिल्कुल। तो कंपटीशन के पॉइंट ऑफ व्यू से जो भी डाउट रेलेवेंट होगा मैं सबका जवाब दूंगा, आप निश्चिंत रहिए, है ना। इररेलेवेंट का मतलब क्या होता है? अब ये तुम मजाक छोड़ दो मेरे आगे, ठीक है, पढ़ लो। प्रेपोजिशन क्या होता है? कुछ लोग इसे प्रीपोजिशन कह देते हैं भाई, ठीक है, और कुछ भी कह देते हैं फ्लो फ्लो में, लेकिन ये प्रेपोजिशन है। क्या है? हाँ, प्रेप प्रेपो भी नहीं है, प्रेप प्रेप प्रेपोजिशन, ठीक है। फिर से वही बात, अरे फर्क नहीं पड़ता, आप कुछ बोलो, बस मतलब पता होना चाहिए। अच्छा, इतना तो आपको पता है, अगर इसे दो शब्दों में तोड़ें तो प्री का मतलब पहले और पोजीशन मतलब जगह, है ना। प्री का मतलब पहले और पोजीशन मतलब जगह, तो किसी पोजीशन या जगह से पहले आने वाला शब्द, यस ना। अभी अब ज्यादा डेफिनेशन में ना जाके इसकी इसकी फंक्शन समझेंगे, लेकिन फिर भी एक बार ऊपर नजर डाल लो क्या लिखा हुआ।
It shows the relationship of a noun or pronoun to another word. Complicated सी बात लग रही है ना, ऐसा लग रहा है क्या रिलेशनशिप नाउन प्रोनाउन का दूसरे शब्दों के साथ। प्रैक्टिकली समझ में आएगा, ऐसे समझ में नहीं आती चीजें। देखो फिर भी समझना है तो समझ लो। एक्चुअल में क्या होता है प्रेपोजिशन, यहाँ से यहाँ बताता हूँ प्रेपोजिशन क्या होता है। प्रेपोजिशन हमेशा नाउन या प्रोनाउन की पोजीशन से पहले आकर उस नाउन या प्रोनाउन का किसी भी दूसरे शब्द के साथ अगर रिलेशनशिप बता दे वो प्रेपोजिशन है। कोई भी वर्ड नाउन या प्रोनाउन की पोजीशन से पहले आकर उस नाउन या प्रोनाउन का दूसरे किसी भी शब्द के साथ रिलेशनशिप बता दे तो वो प्रेपो है। सर एग्जाम्पल देना, आराम आराम से जो जो सवाल पूछ रहा हूं उसका जवाब देना, ठीक है भाई। प्रैक्टिकली समझो, रटो मत। I live in India, सबसे पहला सवाल, इंडिया का parts of speech noun है। I live in India, कहाँ रहता हूं? इंडिया में रहता हूं, रहना एक्शन है तो क्या वर्ब है? वर्ब है। There is a box under the table, table के पहले the article लिखा हुआ है, तुरंत पहचान लिया मैंने, क्या है? नाउन है। सिमिलरली बॉक्स के पहले the article लगा हुआ है तो क्या ये नाउन है? I am fond of coffee, coffee किसी मटेरियल का नाम है, कॉफी, टी, शुगर, गोल्ड, ये सब नाउन है। फोंड क्या है? फोंड क्या है? वर्ब है, तो एम क्या है फिर? अच्छा, फोंड का मतलब क्या होता है? फोंड का मतलब क्या होता है? शौकीन, है ना, कि मैं शौकीन हूं। अगर मैं बोलूं कि मैं स्मार्ट हूं, मैं एक एक वैसे बात बोल रहा हूं मैं, I am smart, तो एम हेल्पिंग वर्ब होगी और स्मार्ट मेन वर्ब होगी, है नहीं? एम हेल्पिंग वर्ब होगी और स्मार्ट मेन वर्ब होगी। भाई ये मेन वर्ब ही होती है, कुछ ना पता हो तो आगे चल के जानेंगे इसे वर्ब चैप्टर में, अभी वर्ब के ओवरव्यू में बताऊंगा। यहाँ पे ये मेन वर्ब है। स्मार्ट कौन, उसको छोड़ो आप अभी, वो क्या है क्या नहीं है ये बताओ। स्मार्ट किसको कह रहे हैं? आई को नहीं कह रहे। आई क्या प्रोनाउन, प्रोनाउन के बारे में जो बताए एडजेक्टिव होता है कि नहीं होता? तो ऐसे मैंने बोला मैं शौकीन हूं, I am fond, तो वो किसको बोल रहा है बच्चे? वो आई को बोल रहा है। आई क्या है? प्रोनाउन। प्रोनाउन के बारे में जो बताए वो क्या है? एडजेक्टिव है ये, ठीक है भाई। मैं शौकीन हूं, मैं स्मार्ट हूं, मैं पागल हूं, ठीक है, मतलब मैं नहीं हूं, मैं एग्जाम्पल दे रहा हूं। I hope मेरा पॉइंट समझ में आ रहा है आपको कि ये एडजेक्टिव है यहाँ पे। क्लियर? अब ये सब क्यों बताया भाई इतनी राम कहानी? अब आप प्रेपोजिशन के इधर आओ, जो मैंने बात बताई थी। प्रेपोजिशन क्या होता है? प्री और पोजीशन। प्री मतलब पहले, पोजीशन मतलब जगह। तो नाउन या प्रोनाउन, हमेशा नाउन या प्रोनाउन की पोजीशन से पहले आकर उस नाउन या प्रोनाउन का दूसरे किसी भी शब्द के साथ रिलेशनशिप बता दे, वो शब्द प्रेपोजिशन है। देखो अब इंप्लीमेंटेशन, क्या नाउन, नाउन और नाउन तीनों जगह आखिरी वाला वर्ड नाउन है, या प्रोनाउन होता तब भी चल जाता। क्या प्रेपोजिशन उन सबसे अच्छा, इतना तो पता है ना कि ये शब्द प्रेपोजिशन होते हैं, at, in, with, near, between, before, है ना, अमंग, बिटवीन, अमिड हो गया, अगेंस्ट हो गया, अलोंग हो गया। बचपन में इतना बारहवीं पास करी है कि नहीं करी है? इतनी तो करी होगी भाई, ठीक है। तो आप ये देखिए कि जो प्रेपोजिशन है, जितने भी प्रेपोजिशन है, देखो इन हो गया आपका, अंडर हो गया, ये नाउन की पोजीशन से पहले है। पहले तो मुझे ये बताओ है कि नहीं है, नाउन की पोजीशन से पहले, नाउन या प्रोनाउन की पोजीशन से पहले है। और क्या उस नाउन या प्रोनाउन को दूसरे शब्दों के साथ रिलेट किया जा रहा है? किया जा रहा है कि रहता हूं, कहां रहता हूं? इंडिया में। ये रहना और इंडिया को कौन जोड़ रहा है, कौन रिलेशन बता रहा है कि कहां रहता है? इंडिया में रह, इन बता रहा है। सिमिलरली इस वाले शब्द और इस वाले शब्द के बीच में कौन बता रहा है कि बॉक्स कहाँ है? टेबल के नीचे है, अंडर बता रहा है। कि मैं शौकीन हूं किसका? कॉफी का। कौन सा शब्द बता रहा है कि शौकीन किस चीज का? ऑफ बता रहा है, फॉन्ड ऑफ कॉफी। तो I hope मेरा पॉइंट सबको समझ में आ गया कि इसे प्रीपोजिशन कहते क्यों है, है ना, प्री और पोजीशन। तो प्रेपोजिशन ऐसा वर्ड है जो हमेशा नाउन या प्रोनाउन की पोजीशन से पहले आकर उस नाउन या प्रोनाउन का किसी भी दूसरे वर्ड के साथ जो रिलेशनशिप बताए, है ना। अरे हिंदी से इंग्लिश बना नहीं रहे हैं, फंडामेंटल्स बता रहे हैं। तो और कैसे समझाऊं? ऐसे तो मैं बोल भी हिंदी में रहूं तो मैं हिंदी यूज भी ना करूं क्या? है एक एक दो क्लासेस में जैसे मैं टेंस में बोलता हूँ कि हिंदी से इंग्लिश बनानी नहीं है, वो तो ऑफ कोर्स नहीं बनानी है, लेकिन अब मैं बना थोड़ी रहा हूँ, समझा रहा हूँ ना कोई बात। अब मैं क्या बोलने लग जाऊं, है कैसे पढ़ाऊं आपको, कहा चल लो, कहा होगो, तो को समझ में आ रहा हो, कुछ और लैंग्वेज यूज कर लूं फिर, है कोई चाइनीज वाइनीज आती होती तो मुझे, मैं उसके थ्रू पढ़ा देता यार। चलो जी अगले शब्द पे आगे बढ़े। प्रेपोजिशन हो गया क्लियर, आ गया जी। चलो कंजंक्शन क्या है जी? कंजंक्शन आप भाग जाओगे।
चलो जी, वो तो देखो कितना भागते हो कितना नहीं भागते हो यार। देखो सीखने को जब मिलता है तो इंसान अपने आप रुकता है, नहीं उसके रोकने की जरूरत नहीं पड़ती, कहने की जरूरत नहीं पड़ती कि हम अच्छा पढ़ाते हैं, ये है या वो है, तुम्हारे लिए जान लगा देंगे, ऐसा कर देंगे, वैसा कर देंगे। मानते हैं इस चीज को? सीखने वाले को, बच्चे को पता है कि मुझे कहाँ सीखने को मिलेगा और कहाँ नहीं मिलेगा। यस सर नो? चलो जी, कंजंक्शन। कंजंक्शन को दो पार्ट में अगर हम तोड़ें, दो पार्ट में तोड़ें तो कॉन का मतलब होता है बेटा टुगेदर, ठीक है, टुगेदर, और जंक्शन का मतलब टू ज्वाइन। तो एक साथ जोड़ने वाला शब्द, एक साथ जोड़ने वाला, ज्वाइनिंग वर्ड को क्या बोलते हैं? कंजंक्शन। जैसे राहुल और साहिल को कौन जोड़ रहा है? एंड। इस वाले क्लोज को और इसको कौन जोड़ रहा है? एंड। जैसे मैंने कहा I am poor but I am honest, कौन जोड़ रहा है? बट जोड़ रहा है। तो ज्वाइनिंग जो वर्ड होता है वो हमारा क्या होता है? कंजंक्शन, बेसिक सा था, ठीक है। इंटरजेक्शन क्या होता है भाई? इंटरजेक्शन क्या होता है? इंटरजेक्शन एक्सप्रेसिव वर्ड होता है। कल पढ़ रहे थे ना, वो देख रहे थे, oh no, oh my god, oh shit, ouch, yo, wow, alas, ये जितने भी शब्द हैं ये सब इंटरजेक्शन होते हैं जिसमें इमोशंस आपको दिखते हैं, ठीक है। एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस कौन से होते थे जिसमें इंटरजेक्शन का यूज हो जाए या फिर व्हाट या हाउ का यूज हो जाए, याद आ रहा है? कल बताया था। इंटरजेक्शन मतलब एक्सप्रेसिव वर्ड। ये देखो, ये अगर कोई पूछे आउच that hurt, तो ये सेंटेंस कैसा है? ये सेंटेंस एक्सक्लेमेटरी है, लेकिन इसमें ये वर्ड इंटरजेक्शन है। समझ में आ रहा है ना? Yo I love to listen rap music bro, तो ये क्या है एक्चुअल में? सेंटेंस बेसिकली एक्सक्लेमेटरी है, लेकिन ये वर्ड क्या है? ये इंटरजेक्शन है। बेसिक नॉलेज मिली तो फिर मैं छोटी सी बातें और पूछूंगा। नजर घुमाओ एक बार जल्दी से, यही बातें जानी हमने जो अभी सामने है आपके। डन। अब अगर मैं अब अगर मैं आपसे पूछूं कोई वर्ड देके कि इसका parts of speech क्या है, तो आप बताओगे? कोई भी वर्ड अगर मैं आपको दे दूं तो। हाँ ना बोलना था आपने, हाँ बोलना ही नहीं था, ना बोलना था। मैंने आपको बोला अगर मैं आपको कोई भी वर्ड दूं तो क्या आप उसका parts of speech पहचानोगे? तो आपने कहा हाँ, जबकि आप क्या, मैं भी नहीं पहचान सकता, मैं क्या कोई भी नहीं पहचान सकता, क्योंकि कभी किसी वर्ड को देख के आप उसका parts of speech नहीं बता सकते। ऐसे तो न जाने कितने शब्द हैं लैंग्वेज में, है कि नहीं है? उस दिन भी जान एक लाख इकहत्तर हजार, दो लाख के आसपास अब तो पहुंच गए होंगे, मैं कह रहा था। तो क्या सबके parts of speech याद कर लो कि नहीं? जब तक वो वर्ड किसी सेंटेंस में यूज होता हुआ दिखाई ना दे, उस सेंटेंस में उसका फंक्शन ना पहचान ले, तब तक आप किसी भी शब्द का parts of speech नहीं बता सकते। ये बात ध्यान रखिएगा। कोई कोई भी आपको आगे कहे कि बता इस वर्ड का parts of speech क्या है, क्या मुझे जानने की जरूरत नहीं, पहले उसको यूज करके दिखा सेंटेंस में, तब बताऊंगा, और तभी ही बताना होता है। यही राइट अप्रोच होती है, क्योंकि ऐसे तो कोई भी याद नहीं कर सकता, और याद करना ही क्यों है हमने, क्योंकि हम कौन सी इंग्लिश सीख रहे हैं, एकेडमिक नहीं, फंक्शनल। फंक्शन के बेसिस पे, फंक्शन कैसे पता लगेगा, सेंटेंस में किस तरीके से यूज हुआ है तब पता लगेगा, है ना। सर नाउन, एडजेक्टिव, कंजंक्शन तो पहचान सकते हैं सर विदाउट सेंटेंस, कितने पहचान लोगे? चलो दो चार पांच दस बीस, उसका कोई फायदा है? ऐसा तो मुझे भी बहुत सारे वर्ड्स का पता है कि क्या है क्या नहीं है, कौन सा शब्द नाउन है, कौन सा वर्ब है, कौन सा एडजेक्टिव है, मैं बिना देखे बता दूंगा वो तो सेंटेंस में, इतना टाइम हो गया मुझे पढ़ाते हुए, लेकिन फायदा थोड़ी। और दूसरी बात, अच्छा रुक जाओ, बताओ, चलो एक एक मिनट रुको, तुम बताओ, चलो ये बताओ जिसने बोला ये, और कोई जवाब नहीं देगा, कोई भी जवाब नहीं देगा। किसने बोला ये? संतोषी जी है, बताओ वो क्या है? संतोषी जी जवाब देंगे और कोई जवाब नहीं देगा। वर्ब है, और मैं कहूं कि ये नाउन भी है तो, अब अगर मैं कहूं ये नाउन भी है तो I am walking और she went for a walk. अब तो जो मैं बोल रहा हूं उसको समझो बेटा, जो मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूं मैं, ठीक है। पहचानने को तो पता नहीं क्या क्या पहचान लेंगे ऐसे। एक शब्द जरूरी नहीं है कि जो parts of speech उसका है वो वही हो, कई तरीके से यूज हो सकता है वो, डिपेंड होता है कि सेंटेंस में कैसा यूज हुआ है। क्या सबको समझ में आ रही है ये बात कि नहीं आ रही है? अब यहाँ पे वर्ब की तरीके से यूज हुआ I am walking, तो ये वर्ब हो गया, लेकिन यहाँ पे तो आर्टिकल लेके आया हुआ है तो ये नाउन हो गया, she went for a walk. I hope मेरा पॉइंट समझ में आ रहा है। तो अब हम सेंटेंसेस देखेंगे, सेंटेंसेस के थ्रू हम लोग देखेंगे कि कौन से वर्ड का क्या parts of speech है। Is that clear? आ जाओ जी फिर खड़काओ। पास्ट को बताओ क्या है।
पहले वाले में क्या है? दा किसके लिए? फास्ट के लिए, कार के लिए? कैसी car? Fast car, adjective. Yes or no? The car drove fast around the curve. Drive, drove, driven. Car चली कैसे? तेजी से। वर्ब को मॉडिफाई कर रहा है तो एडवर्ब है। कैसे? तेजी से। ठीक है जी, क्लियर? कोई दिक्कत? आगे चलें, एक सेकेंड। इसमें बताना आउटसाइड क्या है। चलो रुको रुको एक सेकेंड, इसमें बताओ पहले। I am so sorry, so क्या है? I am so sorry adverb है पक्का, सौ परसेंट। हम्म, यहां सो क्या है? I was ill so I could not attend the class. Conjunction है। Are you sure? सबसे पहले मैंने कहा मैं बहुत शर्मिंदा हूं, मैं बहुत शर्मिंदा हूं, ठीक है। तो शर्मिंदा किसको बोल रहे हैं? आई को। आई क्या है? प्रोनाउन। प्रोनाउन के बारे में जो बताए वो क्या है? एडजेक्टिव। कितना? बहुत शर्मिंदा हूं। एडजेक्टिव को जो मॉडिफाई कर दे एडवर्ब। और यहाँ तो साफ साफ दिख रहा है सब्जेक्ट वर्ब, और सब्जेक्ट वर्ब को जोड़ रहा है, जोड़ रहा है तो बोलेंगे क्या है? कंजंक्शन है। तो डिपेंड करता है कि सेंटेंस में किस तरीके से यूज हुआ। बताओ यहाँ पे आउटसाइड और यहाँ पे आउटसाइड क्या है? पहले में एडजेक्टिव है, एडवर्ब है। दूसरे में, दूसरे वाला तो दिख ही रहा है हमको कि the outside door, बाहरी दरवाजा, the door के लिए, और कैसा डोर, आउटसाइड, तो दूसरे में तो एडजेक्टिव है। लेकिन यहां क्या है, मैं बोलूं I went outside, अब बताओ आउटसाइड क्या है? मैं गया, कहाँ गया? बाहर की तरफ गया, वर्ब को मॉडिफाई कर रहा है, एडवर्ब है कि नहीं है? तो ऊपर देखो ना, सब कुछ छोड़ दो सेंटेंस को, आप सिर्फ ये देखो कि it's hard to see how world war जो है वो एस्केलेट कर रही हैं, कहाँ एस्केलेट कर रही हैं, कहाँ बढ़ रही हैं, आउटसाइड ऑफ नेटो कंट्रीज। कहाँ एस्केलेट, वर्ब को मॉडिफाई कर रहा है, कहाँ बढ़ रही हैं, कहाँ जा रही हैं, वर्ब को मॉडिफाई कर रहा है, एडवर्ब outside of NATO member countries. I hope समझ में आ रहा है ये, ठीक है। तो ऐसे बहुत सारे जो वर्ड्स हैं आप अलग अलग तरीके से देखेंगे तो आपको समझ में आने लगेंगे भाई, ठीक है जी। अब जाके अब अखबार उठाएंगे तो उनके parts of speech function के, अभी मैंने जो एस्केलेट का मतलब बढ़ना, आगे चलना, अभी जो मैंने आपको parts of speech बताए हैं ना, वो किसके बेसिस पे बताए हैं बताओ एक बार? फंक्शन के बेसिस पे बताए हैं। अभी parts of speech हम आगे चल के सीखेंगे सफिक्स के बेसिस पे भी। किसके बेसिस पे? सफिक्स। सफिक्स क्या होता है? किस शब्द के पीछे कौन सा लगता है, समझे? वो बिना सेंटेंस के भी आप बता पाओगे, ठीक है। वो आगे चल के सीखेंगे। जैसे अभी एक बच्चा बोल रहा था, क्या नाम था उसका, संतोषी, वो बोल रहा था ना पहचान सकते, पहचान सकते हैं, अभी उसकी बात नहीं कर रहे हैं, आगे चल के करेंगे। तो फंक्शन के बेसिस पे भी हम आज सीख रहे थे। फंक्शन के बेसिस पे जब भी पहचानोगे तो कैसे पहचानोगे? सेंटेंस के थ्रू। लेकिन अगर आपको सफिक्स भी आते हैं, सफिक्स, सफिक्स में क्या होता है कि जैसे टी आई ओ एन किसी के पीछे लगा हो, है ना, या फिर किसी के पीछे ए टी ई लगा हो, ओ यू एस लगा हो, ऐसे होते हैं ना पीछे लगे होते हैं सफिक्स। प्रीफिक्स पहले लगने वाला, सफिक्स बाद में लगने वाला। तो वो वर्ड अगर सेंटेंस में भी नहीं आया है ना, तब भी आप बता देंगे कि वो शब्द क्या है। ऑल्दो उसमें भी कुछ एक्सेप्शंस होते हैं, वो आगे चल के सीखेंगे, ठीक है जी। अभी सफिक्स की बात नहीं कर रहे हैं, सफिक्स आगे चल के आएगा। फंक्शन के बेसिस पे क्लियर है सबको कि सेंटेंस में देखेंगे कैसा फंक्शन है, उसके बाद आप उसका parts of speech बताएंगे। अब हम क्या करेंगे, अब हम आइडेंटिफिकेशन शुरुआत कर रहे हैं। एक तो वर्ब की आइडेंटिफिकेशन, एक सब्जेक्ट की आइडेंटिफिकेशन, एक ऑब्जेक्ट की, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बच्ची वाली चीज नहीं है ये, है छोटी बच्ची है क्या? नहीं, तो ये बच्चे वाली बच, बच्चा बोलना था, मैंने बच्ची बोल दिया, ये बच्चों वाली चीज नहीं है भाई, ठीक है। आपको लग रहा होगा बच्चों वाली है, लेकिन इसके अंदर अभी बहुत सारी चीजें आएंगी, अच्छे लेवल पे चीजें सीखेंगे। तो आज पढ़ें या कल पढ़ें? है कुव्वत, कल पढ़ें, कल पढ़ लेंगे, ठीक है भाई।
हाँ, और सवाल जवाब की लड़ियां तो पड़ी होंगी, हैं कुछ सवाल जवाब कि नहीं है? चलो, तो जिसके कोई सवाल जवाब है वो पूछ सकते हैं, बाकी जा सकते हैं। आज इतना ही रखेंगे और मस्ती से पढ़ो यार। अभी I know आप लोगों को भी डाउट आते हैं, चीजें क्लियर नहीं होंगी अभी धीरे धीरे करके, लेकिन आगे चल के बढ़िया मजा आएगा। अभी तो शुरुआत है यार, अभी तो कोर्स की चौथी क्लास है, चौथी भी नहीं है, कल से ही तो शुरू किया, दूसरी क्लास है, अब तो सिक्सटी क्लासेस बची हैं। सारे डाउट सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी धीरे धीरे करके, वन बाय वन, निश्चिंत रहिए। सवाल जवाब पूछ सकते हैं, बाकी जा सकते हैं दोस्त, ठीक है। क्या सवाल है जी यतेंद्र? आप सवाल दूसरे टाइप के डाउट्स पूछते हैं यार, ये इंडिविजुअली सबके बताना पॉसिबल नहीं है, मैं जनरल डाउट ही उठा सकता हूँ, क्योंकि ऐसे हर बच्चा पूछेगा यार, सबके बताना पॉसिबल नहीं है। सर क्लास के एंड में बता दीजिए, मैं तीनों सब्जेक्ट रोज पढ़ता हूँ पर इम्प्रूव नहीं हो रहा। मैंने उस दिन भी कहा था यार, तीनों रोज पढ़ते हो तो दो कर दो, दो करते हो तो एक कर दो, जितना पहले समझ में आए पहले उसको पढ़ो यार, ठीक है। जरूरी नहीं कि सारे एक साथ चलाने हैं। पढ़ने वाले बच्चे चारों भी साथ साथ पढ़ लेते हैं, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है भाई, है ना। सर प्रेपोजिशन कितने होते हैं टोटल? अरे ये क्यों याद करना है हमें, जितने भी होते हैं क्यों याद करना है? पीडीएफ कहाँ सेंड कर रहा हूँ? पीडीएफ बेटा इस क्लास के बाद ही आप डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। जैसे ये क्लास अभी खत्म हुई तो इसकी रिकॉर्डिंग आ जाती है ना आधे घंटे बाद, तो आधे घंटे बाद साथ में पीडीएफ डाउनलोड का भी ऑप्शन आ जाता है। जब आप आप सबने अगर कोर्स में एनरोल कर रखा होगा तभी आप पीडीएफ डाउनलोड कर पाएंगे, किसी ने कोर्स में एनरोल नहीं किया तो नहीं हो पाएगा, ठीक है। तो एनरोल कर लें और आधे घंटे बाद रिकॉर्डिंग के साथ ही पीडीएफ पंद्रह मिनट बाद पंद्रह मिनट बाद आ जाती होगी, ठीक है। चलो, और वो वाली पीडीएफ टेलीग्राम चैनल पे सेंड की हुई है, ज्वाइन कर लें। क्लियर? अच्छा चलो, क्या कह रहे हैं, लो उठा लेते हैं। क्या कॉल ही कनेक्ट हो गया है क्या इनके साथ?
Hello.
Hello,
Hello, good afternoon sir.
हाँ जी, गुड आफ्टरनून। क्या सवाल है?
हम सर आज तो बस आपको thank you बोलने के लिए लिखा है सर।
अच्छा अच्छा अच्छा, thank you बोल रहे थे क्या?
जी।
मेरे को लगा पता नहीं क्या पूछ रहे हो
सर ऐसे सर क्वेश्चंस के डाउट तो रहते हैं सर, तो फिर ये क्वेश्चंस वाले डाउट्स जो हैं कहाँ पे सॉल्व कर सकते हैं?
यार। अब ये तेरे को भी पता है भाई, मेरे दुविधा है ये, समझते हो इस चीज को?
Yes sir, I know. Yes sir.
क्योंकि ना अभी क्या है कि अगर आपके सवाल उठाएंगे तो सबके उठाने पड़ेंगे, सबके उठाएंगे तो कुछ के रह जाएंगे, कुछ के नहीं रह जाएंगे, तो वो पार्शियलिटी हो जाएगी, समझ रहे हो? तो Online में यही है कि जो क्लासेस में हम चीजें पढ़ा रहे हैं तो कोशिश ये करते हैं कि भाई पचानवे परसेंट तक चीजें क्लियर हो जाए, लेकिन फिर भी वो दो चार पांच परसेंट बच्चों के डाउट तो रहते ही हैं।
Yes sir.
तो मैं सजेस्ट करूंगा कि जो लेवल अप वाले बैच में आते हो ना, वहाँ एक दो बच्चों से बात करके आपस में एक दो बच्चों का ग्रुप बना लो अपना।
सर वही मैं आपसे कहना चाह रहा था कि एक बार ना आप एक ग्रुप बना दीजिए, उसमें हम लोग ऐड हो जाएंगे, फिर आप इसमें लिंक डाल दीजिएगा तो वहाँ पे हम आपस में।
हाँ, मैं ऐसा कर सकता हूँ। हाँ, लेवल अप वाले बच्चों का अलग बना दूं, क्योंकि सबका नहीं बना सकता, क्योंकि ज्यादातर बच्चे फिजूल की बातें करते हैं, समझ रहे हो?
जी। राइट सर, सर आपने देखा होगा हम तो सर नहीं फिजूल की बात करते, प्लीज.
हाँ, नहीं नहीं, वैसे अगर आप टेलीग्राम में कोई ग्रुप देखोगे, अगर कभी ज्वाइंट होगे, तो जनरली क्या होता है, फालतू की बातें करते हैं, जो डाउट होता है वो तो मेन रह ही जाता है, है ना? तो मैं कोशिश करूंगा जो लेवल अप वाले बच्चे हैं उनका बना दूं एक, ताकि वो आपस में कनेक्टेड रहे, है ना?
Yes sir. Right sir.
आप आपस में ही, क्योंकि सब मेरे से ही पढ़े हैं, तो कहीं ना कहीं हो सकता है कुछ ऐसे बच्चे हों जिनको मेरे सारे कॉन्सेप्ट्स आते हो, आपका भी डाउट वहाँ सॉल्व हो जाए, है ना? In case मैं नहीं कर पा रहा हूँ तो तो ठीक है, मैं ग्रुप बना दूंगा लेवल अप बच्चों का।
Right sir. Sir एक सर अ, दो साल मतलब दो हज़ार बीस में सर अ, तैयारी शुरू की थी जब दो हज़ार बीस में ग्रेजुएशन पूरा हुआ था।
ओके।
अभी तक सर प्री एक भी हुआ नहीं है और उसमें सर हमेशा मतलब ज़्यादातर टाइम्स जो है इंग्लिश की वजह से मतलब सर रह जाता हूँ। सर अब आपके बाद आपका लेक्चर अभी देखना शुरू किया दो महीने से सर।
अच्छा।
और सर अभी वो अभी वो इम्प्रूवमेंट दिखाई दे रहा है सर थोड़ा सा, जो मतलब पहले
अच्छा, उससे पहले तो इंग्लिश पढ़ ही नहीं रहे थे फिर आप उससे पहले?
सर पढ़ रहा था लेकिन उसमें कभी कोई इम्प्रूवमेंट नहीं हो रहा था, तो फिर अ, वही था कि क्वांट और रीजनिंग की तरफ ज़्यादा फिर ध्यान जा रहा था क्योंकि नहीं आ रहा था।
हम्म।
तो अम, सोच रहे थे कि स्किप करके चल सकते हैं, लेकिन क्लर्क में जो चौरासी की सर कट ऑफ गई है ना, तो उससे तो समझ में आ गया कि नहीं हो सकता स्किप करके भी।
हम्म। हम्म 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 हम्म। तो कितने नंबर थे, कितने बने थे इंग्लिश में?
अ, sir twenty one.
अच्छा, बावजूद उसके ऐसा फील हुआ। हाँ यार देखो, क्लर्क में तो वैसे ही कंपटीशन ज्यादा ही रहता है, लेकिन स्टिल इंग्लिश तो आप इंग्लिश का कोई भी सब्जेक्ट स्किप नहीं कर सकते। मतलब ये चीज तो डे वन से हमको क्लियर होनी चाहिए कि सारे सब्जेक्ट्स को इक्वल लेके चलना है। वो लगता है कि रीडिंग कर लेंगे हो जाएगा, लेकिन अब समझ में आ रहा है कि कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी जरूरी है। फर्क पड़ता है उससे एक्यूरेसी के अंदर आपकी बहुत ज्यादा।
Yes sir.
आप मेंस में भी देखोगे, मेंस के क्वेश्चंस लगाओगे तब भी आपको फर्क लगेगा। आप लेवल अप सेशंस में आओगे, वहां पे मेंस के क्वेश्चन करवाता हूँ, वहां पे भी आपको दिखेगा फर्क। अगर कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी है, वो बातें समझ में आएंगी जो मैं कन्वे कर रहा हूँ। अगर मान लो किसी ने कॉन्सेप्ट पढ़े ही नहीं और मैं कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग उसको अप्रोच करवा रहा हूँ, तो वो कुछ समझ पाएगा नहीं समझ पाएगा, क्लासेस देखने का फायदा नहीं है। तो मेरा Suggestion हमेशा से ये है कि आप चाहे कुछ भी कर रहे हो, इंग्लिश के कॉन्सेप्ट तो अपने जरूर अच्छे करें, क्योंकि इंग्लिश आपकी जी एस में भी आती है, वहां पे भी तो आप इंग्लिश ही पढ़ते हो, क्या है, रीड कर रहे हो ना, इंग्लिश ही तो है वो।
Yes sir. हाँ सर। हम्म।
क्वांट्स में क्वेश्चन पढ़ रहे हो, रीजनिंग के क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हो, इंग्लिश तो है, तो इंग्लिश बेस है। तो अच्छी चीज आप पढ़ रहे हो सर, बाकी हो जाएगी धीरे धीरे इंप्रूव, दिक्कत आए तो फिर बताना आगे, है ना?
Yes sir. Yes sir. Sir आप वो ग्रुप बना दीजिएगा टेलीग्राम वाला, जो लेवल अप वाले बच्चे हैं।
हाँ मैं हाँ मैं बना दूंगा एक दो दिन के अंदर, टाइम लगते ही बनवा दूंगा, ठीक है?
Right sir. Yes.
चलो ठीक है भाई, फिर ओ Okay okay.
Thank you so much sir.
अंजना जी का क्या सवाल है? वो क्या हम एन सी ई आर टी की बुक में भी ऐसे वर्ड्स आ रहे हैं जो नहीं आते तो उन्हें भी नोट करें, डेफिनेटली लिख लें, कलेक्शन बना लें। रिवीजन करना है या बस रीडिंग के टाइम पर अंडरस्टैंड करना है, ट्रांसलेशन नहीं नहीं लिखना है भाई, बाद में रिवीजन भी कर लेना उसकी, लिखो, क्योंकि वो वर्ड्स आपको और अच्छा आपका बेस बना के देंगे, ठीक है।
प्रियंदर, वो प्रियंदर का आधार कार्ड व्हाट्सएप करा दियो जरा।
मोहन जी कह रहे हैं सर मैं कॉन्सेप्चुअल कोर्स कंप्लीट कर चुका हूँ, रिवीजन कर रहा हूँ, रीडिंग के लिए कोई बढ़िया नोवेल सजेस्ट करें।
प्रियंदर का आधार कार्ड व्हाट्सएप करा दे। हम्म,
अब बढ़िया नोवेल यार देखो फिर वही वाली बात आ गई, ये डिपेंड करता है पर्सन टू पर्सन उसका जॉनर कैसा है।
कर दियो कर दियो।
जैसे मुझे सेल्फ हेल्प पढ़ना पसंद है, फिलोसफी पढ़ना पसंद है, साइकोलॉजी पढ़ना पसंद है, और मैं फिक्शन नहीं पढ़ता हूँ, मैं नॉन फिक्शन ही पढ़ता हूँ जितना भी पढ़ता हूँ, ठीक है। तो पर्सन टू पर्सन डिपेंड करता है। जैसे मुझे अब ब्रेन से रिलेटेड जो चीजें हैं उसमें बड़ा इंटरेस्ट आता है। आवाज नहीं आ रही है? आवाज नहीं आ रही है? कॉल कट नहीं हुआ है क्या? एक मिनट रुको, एक मिनट रुको, एक मिनट रुको।
भैया है उनके पास, भैया भिजवा दे।
अब आ रही है? अब ओके, कोई दिक्कत? चलो अब उनका सवाल चला गया क्या? मैं ये बोल रहा था कि एन सी ई आर टी के जो इन्होंने वोकैब कह रहे हो वो लिखनी है, वो तो और अच्छा आपका बेस बनाएगा, तो उनको भी नोट करना है, ठीक है। हाँ करना है, वो आपका और अच्छा बेस बनाएंगे, इंपॉर्टेंट है वो, पहला। दूसरा इनका सवाल ये था कि सर नोवेल सजेस्ट कर दीजिए, कोर्स कंप्लीट कर चुका हूँ। देखो novel person to person depend करती है, गलत बोल रहा हूँ मैं? पर्सन टू पर्सन कैसे? क्योंकि भाई किसी का फिलोसफी में इंटरेस्ट है, सबके जॉनर अलग अलग है, किसी का फिलोसफी में इंटरेस्ट है, किसी का साइकोलॉजी में इंटरेस्ट है, ठीक है, किसी का आप फिक्शन में किसी का इंटरेस्ट होता है, और उसमें भी अलग अलग जॉनर होते हैं, कोई कॉमेडी पढ़ता है, कोई रोमांटिक पढ़ता है, कोई थ्रिलर पढ़ता है, कोई साईफाई पढ़ता है, तो डिपेंड करता है पर्सन टू पर्सन। अगर आप मुझसे पूछे तो मुझे यार थोड़ा सेल्फ हेल्प का जो सेगमेंट है वो अच्छा लगता है, फिलोसफी और साइकोलॉजी ये चीजें मुझे अच्छी लगती हैं, ठीक है। दूसरा डिपेंड करता है कि कोई नोवेल मैं आपको सजेस्ट कर दूं और आपका रीडिंग का लेवल अभी डिफरेंट हो तो दिक्कत हो जाएगी, तो आप उस चीज को फिर पढ़ नहीं पाएंगे। तो किसी की रिकमेंडेशन से कभी नोवेल नहीं पढ़नी चाहिए, आपको किस चीज की जरूरत है उस वो नोवेल पढ़ो। मतलब आप देखो आप लाइफ में किस चीज में लैक कर रहे हो, कि डिसिप्लिन में लैक कर रहे हो, मैनेजमेंट में लैक कर रहे हो, समझ रहे हो, या फिर आप लैक कर रहे हो किसी भी मतलब हेल्थ से रिलेटेड किसी चीज में, स्लीप से रिलेटेड किसी चीज में, तो उस प्रॉब्लम को पहले पकड़ो, उस प्रॉब्लम के अकॉर्डिंग कोई बुक उठाओ, नेट पे सर्च करो टॉप फाइव बेस्ट नॉवेल्स इस किसी भी सब्जेक्ट के रिगार्डिंग, उसमें से कोई एक भी पिक करो और उसको पढ़ने लग जाओ, that is it. Otherwise ऐसे तो मेरे पास लाइब्रेरी भरी पड़ी है, पता नहीं मैं कितनी नॉवेल्स हैं, किस किस टाइप की है, मैं क्या ही सजेस्ट करूं। तो डिपेंड करता है आपका लेवल क्या है, उसके अकॉर्डिंग होता है। तो मैं सजेस्ट करूंगा कि खुद ही पहले प्रॉब्लम ढूंढो, फिर उसके सोल्यूशन के अकॉर्डिंग इंटरनेट पे सर्च करो, आपको अच्छे अच्छे मिल जाएगी, ठीक है। बाकी प्रॉब्लम से रिलेटेड बता सकते हो, मैं नाम सजेस्ट कर सकता हूँ अगर कोई प्रॉब्लम कोई है तो एज सच।
आ, सर रीडिंग में बहुत सारी वोकैब आ रही है, देखो वो तो आएगी बच्चे, लेकिन आपको जो बहुत ज्यादा क्रूशियल लग रही है कि बार बार रिपीट हो रही है, सिर्फ उसी को लिखें, ठीक है। सर मैं ये क्लास मैं ये क्लास दो बार देख ली, अब बताए क्या करूं, तो दो बार आगे और भी कुछ पूछा है इन्होंने। हाँ तो लेवल अप करो ना, दो बार क्यों देखी, एक ही बार देखनी थी, दूसरी बार रिवीजन देखनी थी, बस रिवीजन करनी थी, अब लेवल अप देखो, ठीक है। हाँ लेवल अप उठाओ और उसको कंप्लीट करो अच्छे से, उसकी क्लासेस लगाते रहो। सेल्फ हेल्प में पूछ रहे हैं आप, देखो सेल्फ हेल्प वाली पहली बात उनको नॉवेल्स नहीं बोलते, नॉवेल्स अलग चीज होती है, सेल्फ हेल्प जनरली बुक्स होती है, नॉवेल्स में वो आप फिक्शन पढ़ते हैं, वो नॉवेल्स की कैटेगरी में आती हैं चीजें, ठीक है। सेल्फ हेल्प में वो बताओ किस चीज के रिगार्डिंग, क्योंकि देखो डिसिप्लिन के लिए पढ़नी है तो मैंने बहुत पहले बच्चों को सजेस्ट की थी ईट that frog, बहुत अच्छी किताब है ब्रेन ट्रेसी की, ठीक है, आप उसको पढ़ सकते हैं। और अगर स्पिरिचुअलिटी में जाना है आपको, डिस्ट्रैक्ट बहुत ज्यादा थॉट्स करते हैं, तो आप फोर एग्रीमेंट्स पढ़ सकते हैं, बहुत अच्छी किताब है। एक पावर ऑफ now है, the new earth है, उसको आप पढ़ सकते हैं। एटॉमिक हैबिट्स है, बहुत बेहतरीन किताब है, उसको आप पढ़ सकते हैं। अभी आजकल मैं ब्रेन से रिलेटेड एक बुक पढ़ रहा हूँ, ब्रेन नाम है उसके ऑथर का नाम मैं भूल गया क्या है, वो आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। और मोटिवेशनल में अगर इजी लैंग्वेज चाहिए तो रॉबिन शर्मा की five M five A M club है, बहुत मतलब इजी लैंग्वेज में काफी पहले पढ़ी थी मैंने, आप वो पढ़ सकते हैं, ठीक है। ओशो की तो काफी अच्छी अच्छी बुक है, ओशो की बुक एक क्रिएटिविटी है, फ्रीडम है, फियर है, बहुत अच्छी अच्छी किताबें हैं ओशो की भी, उनको वो भी सारी मोटिवेशनल जॉनर में आती है, वो भी पढ़ सकते हैं। डिस्ट्रैक्शन वाली दोबारा बताएं, एक है the four agreements, four agreements, एक है पावर ऑफ now, बहुत बेहतरीन किताबें हैं, इनको आप देख सकते हैं, ठीक है। ये स्पिरिचुअलिटी से रिलेटेड है। इकोनॉमिक और फाइनेंस से रिलेटेड तो यार फिर आपको टेक्स्ट बुक और एकेडमिक बुक्स उठानी पड़ेंगी, ठीक है, आप उनको देख सकते हैं संदीप। चलिए तो आज के लिए दोस्तों इतना ही है, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, ध्यान रखिए अपना, thank you so much, take care, tata, good bye.